कि चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे आपके एंटी आइटी आपकी कच्छा दस्वी की भारत और समकालीन विस्व सेकेंड के नाम से जो मुक्स हैं इसी के बारे में बात कर रहे थे तो इसमें दो चैप्टर आपके खतम कर चुके हैं पहला आपने देखा था यूरोब राष्टवाद का होता है यह सबसे मात्पूर्ण चैप्टर है और दूसरा भी आपका बहुत ही मात्पूर्ण चैप्टर है भारत में राष्टवाद इन दोनों के बारे में हम लोग बहुत अच्छे से विस्तार से पढ़ चुके थे तो आप लोग देख ले उन्हें और तो इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है लेकिन इंतजार कर लिया करेगी है थोड़ा और आपकी कच्छा चटवी से कच्छा दस्थी तक की लगवक्त सभी कंप्लीट करवा चुका हूं तो उन्हें देखते रहिए आप लोग अच्छे से एक से दो दो बार देख लीजे औ और 12 तक मैं बात की है ना 12 तक करवानी है complete जो आपकी civil service और state PCS के लिए बहुत ही जरूरी है क्योंकि आप जानते हैं इनका कोई दूसरा भी कल्प नहीं है अगर आप सोचते हैं कि NCEIT छोड़के दूसरी कोई books पढ़के आप selection ले सकते हैं तो हो सकता है कि कोई बड़ा महा आदमी हो कर सकता है लेकिन मैं यही कहता हूं कि NCEIT एक निव की तरह काम करती है जिस तरह से आप मकान बनाते हैं तो हो सकता है कि कोई महान हो वो बिना निव भरे नी भरे मकान खड़ा करती लेकिन वो मकान चांदा दिन तक टिक भी नहीं सकता है तो इसलिए समय रहती नोट्स भी मत पढ़ना कभी ठीक है क्योंकि वो कोई भी पॉइंट अपने हिसाब से लिखता है अपने हिसाब से नोट्स बनाता है ना कि आपके हिसाब से अब जैसे आप महतमा गांदी के बारे में कोई मैं मैं आप नहीं बता रहा हूं नोट्स बनाओ तो मुझे महतमा जानती के बारे में जनम याद है, उनके बारे में जो point याद होगे, उसे मैं notes में थोड़ी लिखूँगा, आप भी जानते हैं कि notes का मतलब यह होता है, कि एक books को पूरा एक घंटे में revision के करने के point view से notes बनाया जाता है, यानि कि आप समझ सकते हैं कि एक books को वहीं 10-15 page में क्या notes बनाने, किस तरह से बनाने, सब कुछ समझ में आ जाएगा, इसलिए जानते tension मतलिया करेगा और NCAIT को पढ़ ले, अगर आप civil service या state PCS की कि किसी भी state PCS, MP हो गया, UP PCS हो गया, या विहार PCS हो गया, ठीक है, तो आज हमें बात करनी है तीसरे chapter के बारे में, भू मडली बिस्व का बनना, यह आपका तीसरे chapter है, और इसकी जितनी भी PDF आपकी टेलीगराम पर डाल दी गए हैं, जो आपके लिए जरूरी है, और दूसरी बात आपकी NCAIT पूंड कभरेज के नाप से जो आपकी playlist चुची है, उसी में आपकी सभी class है ड़ी होई है, तो ज्यादा tension म लीजिए, और याद रखिए आपके लिए Facebook पेज खुला हुआ है, वहाँ आप लोग message कर सकते हैं, और कौसिज करूँगा कि आपके 24 गंटी के अंदर जो भी समस्या रहेगी उसे solve करने की बात करूँगा, ठीक है, तो आप लोग बने रही है, अच्छे से पढ़ते रही है भू मंडली कित विस्व का बनना, इसके बारे में हम लोग जानते हैं, बड़े धैर के साथ आपको सुनना है, और एक हम लोग परिवार की तरह देखेंगे, ठीक है, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, और जो भी समझ में नहीं आता है, बताते रहा करिएगा मुझे, बात करते हैं आदूनी कियुक से पहले, जब हम बैस विकर्ण की बात करते हैं, तो आम तोर पर हम एक ऐसी आर्टिक विवस्था की बात करते हैं, जो मौटी तोर पर पिछले लगबग 50 सालों में ही हमारे सामने आई, लेकिन जैसा कि आप इस अध्या में देखेंगे, भू लंबा इतियास रहा है, आज जब हम अपने जीवन में बैस विक आपसी संपर्ण के बारे में सोचते हैं, तो हमें उन योगों के बारे में भी जाना चाहिए, जिन से गुजलते हुए हमारी ये दुनिया ऐसी बनी हुई है, यानि कि आप समझेए कि आज कि बैस विकर्ण क हमारी पहुच आसान हुई है, लेकिन एक तरह से आप कह सकते हैं कि नहीं, मतलब नए तरीके से, वैसे तो आप देखते हैं हडपा सबता से ही हम देखते हैं, कि हमारे व्यापार अने देशों से हुगा करता था, उस समय में सुपो टामिया की सबता, ग्रीश की सबता, नील यात्री, ज्यान, आउसरों और अध्यात्मिक सांती के लिए या फिर उत्पीरण, यातना फूर्ण, जीवन से बचने के लिए दूर-दूर की यात्राएं यात्राओं पर जाते रहें, अपनी यात्राओं में ये लोग तरह-तरह की चीजें, पैसा मूल सम्मानताएं, हुन जगह से दूसरी जगह ना जाती, आज हम लोग देखते हैं कि संस्किती बदल रही है, हमारी विचारदारा भी बदल रही है, आप देखते हैं कपड़ों के पहना, पहनावा भी बदलता दिखाई दे रहा है, तो जब भी हम देखते हैं कि एक देश से दूसरे देश जो भ गरीब तो विदेश गया नहीं था, बड़े-बड़े लोग गये हुए थे, वो जब भारत आये, तो भारत आज गया कोरोना, उसके बाद यहां भी आपसी में फैलता रहा, पूरुम में समुद्री ततों पर होने वाले, ब्यापार की मात्यम सिर्सिंदु भाटी की सब्धता, उसे इलाके से भी जोड़ी हुई थी, जिसे आज हम पश्चे मेशिया के नाम से जानते हैं, हजार साल से भी ज्यादा समय से माल दीप कि समुद्र में पाई जाने वाली कोडियां, जिने पैसे या मुद्रा के रूम में इस्तिमाल किया जाता था पहले, चीन और पूर्वी अफीका तक पहुंच रही हैं, बीमारी फैलाने वाली कीटाणूं का दूर दूर तक पहुं आपके पास मुबाइल, इस तरह ही सोबिधाएं आप देख रहे हैं, कि एक हाल में ही आप लोग, दो-चार मिनिट में आप कहीं भी बात कर सकते हैं, पित्वी पर किसी वीवेस्स में आप समझ रहे हैं, किसी वीवेक्ती से, लेकिन उस समय अलग बात कुआ करती थी, लोग अगर यात्राएं भी करते थे, तो बहुत टाइम लगा करता था, तो एक तरह से आप कह सकते हैं, कि वेस्ट वीकेंड का ये नया दोर, एक तरह से टाइम बदल चुका है, और नए टाइम के साथ बहुत कम समय में आप की पहुँच हो चुपी है, इस पिक्चर्स को देख एक इसमिती सिलाओं पर पानी के एक जहाज का चित है, गुआ संगराले, दस्वी सिधाब्दी का एक चित है, पश्टमी तटके चित में पाई गई नभी सधी के बाद की, इसमिती सिलाओं पर जलपोतों की तस्वीरों से उस काल में समुद्री ब्याबार की मत्त का पता च दिख लेते हैं, आपने सुनाओगा असोग के स्थम्ब, आप देखते हैं कि उन्होंने तरह तरह की स्थम्ब बनवाए, तो उसी का साहरा लेकर तो हम लोग असोग के बारे में जानते हैं, समझें? तो आप इसके ब्याबार का अंदाजा लगा सकते हैं कि समुद्री आखि चलता है कि हमारा ब्यापारिय किस तरह ऐसा? फिर आप एक मार्क सुनते हैं, रेसम मार्क, सिल्क रूट से जुड़ती दुनिया, यह भी कापी चर्चा में रहता है, आदुनी काल से पहले कि यह उमें दुनिया के दूर-दूर इस्तित, भागों के बीच ब्यापारिय को सा इतिहासकारों ने बहुत सारे सल्क मार्कों के बारे में बताया, जमीन या फिर समुद्र से होकर गुजरने वाले राश्तिना के बल एसिया के विसाल चित को एक दूसरे से जोड़ने का काम करते थे, बलके एसिया को इउरोप और उत्तरी अपीका से भी जोड़ते थे, ऐस इसी राश्ते से चीनी पोटरी जाती थी, और इसी राश्ते से भारत बाद अच्छेंड पूरो एसिया के कपड़े बं मसाली दुनिया के दूसरे भावों में पहुचते थे, वापसी में सौने चांदी जैसी कीमति धातु में इउरोप से इसिया पहुचती थे, यहां भी कि जो भी अंग्रेज आए, या बिदेशी जो भी कंपड़े आई, किस लिए आई थी, ब्यापार करने के लिए, आपके यहां का जो भी मसाला और जो भी कपड़े हुआ करते थे, इनकी यूरोप के देशों में बहुत मांग थी, वहां के जो बड़े घराने के लोग थे, म मेचते थे, और एक समय आपने देखा है कि भारत सोने की चिडिया कहलाने लगी, लेकिन बाद में आपने देखा है कि किस तरह से परिष्टेती बदली, और अंग्रेजों ने यहीं रुग ए, और यहीं सासन करने लगी, उसके बाद उन्होंने क्या किया कि यहीं से पैसा कम आया, ब्यापार किया, उसका प्रॉपट भी अपने घर भेजते गए यावनी की अपने देश में, और कपडा ब्यापार भी करते रहे, चीन की एक गुफा पैंटिंग में, दर्साय गया सिल्क मार्क आठवी सदी, गुफा दोसो सत्रे, मुगाओ, ग्राटोच, गंसु ची चीन की है, चीन की गुफाय, कहां ही चीन की, ब्यापारों सांस्केति का आदान पेदान दोनों पिक्किरिया है, साथ साथ चलती थी, सुरुवाती काल के इसाई मसिनरी निश्चे थी, इसी मार्क से एसिया में आते होंगे, कुछ सदी बाद मुसलिम धर्मों को दे सक, भी इसी राष्टे से दुनिया में फैले, इसलिए भी बहुत पहले पूर्वी भारत में ओबजा बहुत धर्म सिल्क, मार्क की बिभिद साथाओं से ही कई दिसाओं में फैल चुका था, आप लोग ने सुना भी होगा, उस समय के क्या हुगा करते थे, असोप को ही ले लिए आ उस समय अपने धर्म को जो भी राजा जिस धर्म को मानता था, उसका परचाल करता था, इसाईयों को आपने देखा है, मुसलिमों को भी आपने देखा है, उनका जादा लूटने से जादा दियान रहता था कि अपने धर्म को किस तरह से बढ़ाया जाए, और इसे आप पोजन की यात्रा इस पे घेती और आलू हमारी खाद पदार दूर देशों के भी सांथकेते कादान पदान के कई उधारन पेज़ करते हैं जब भी ब्यापारी मुसाफिर किसी नई देश में जाते थे जाने अंजाने वहां नई फसलों के बीज बो आते थे संभव हो है कि दुनिया के बेविन भागों में मिलने वाले चट पर तियार होने वाले खाद पदारतों के भी सांजा सरोत रहे हैं आईए इस पे घेती और नूडल्स का ही उधारन ले माना जाता है कि नूडल्स चीन से पर्चे में पहुँचे और वहां उन्हें उनी से इस एक हिती का जनम हुआ या संभव होई की पास्ता अरवयाक्तियों के साथ पांच भी सदी में सिसली पहुचा जो अब इटली का एक टापू है इसी तरह के आहर भारत और जापान में भी पाई जाते हैं इसलिए हो सकता है कि हम कभी यह ना जात सकें कि उनका जनम कैसे हुआ हुआ फिर भी इन अनुमानों के आधार पर इतना जरूर का जा सकता है कि आधनी काल से पहले भी दूर देसों के वीच सांस्कितिक लेंडें चल रहे हैं और आपको समझाने का यहां कोई यहां से कोई बस्तू वहां जा रही यह मतलब नहीं है यहां समझाने का मतलब सरिफ इतना है कि आपकी पहुँच उस समय भी अन्देसों से थी, आपके आंके भी सांसित्तिक लेंदेन बने रहे होंगे, आप लोग गाओं में भी देखते हैं, एक समय हुआ करता था कि गाओं में जाना चाय लोग कमी पीते थे, कौपी कमी पीते थे, समझ रहे हैं, आज आप सो पयापारी चीजों की अदला बतली करते हुए, मार्को कोलू बुक आप मार्वल्स पंद्रवी सदी की बात है देख रहा है आलू सोया मुंपली मक्का टमाटर मिर्च सकरकंद ऐसे ही बहुत सारी दूसरे खाथपदार लगभा 500 साल पहले हमारे पूरवजों के पास नहीं थे एक खाथपदार थे यूरोब और रेसिया में तब पहुँचे जब किष्टो फर कॉलंबिस कॉलंबिस गल्ती से उन आग्यात महादीपों में पहुँच गया था जिने बाद में अमेरिका के नाम से जानने जाना जाने लगा यहां अमेरिका का मतलब उत्री अमेरिका और दच्छणी अमेरिका और केरीबियन सब दो इस संबूर से हैं दरसल हमारे बहुत सारे ख़द पदार्थ अमेरिका के मूलनिवासियों यानि कि अमेरिकन इनियनों से हमारे पास आए हैं याद रखिए अभी वहां कि जन्द आप लोग जाती को बात करते हैं अमेरिकन इंडियन कहते हैं यानि कि उनी के नाम पर बात किया जाता है क्या होता है कि कि ओलंबस चलते हैं भारत की कोच के लिए वो समय भारत कुछ जाना ही चर्चा में बना हुआ था लेकिन वो गलती से पहुंच जाते हैं अमेरिका की धरतीवा और वो कहने लगते हैं कि नहीं यही भारत है एक नई दुनिया की कोज वो कर देते हैं कई वायन नई फसलों के आने से जीवन में जमीन आस्मान का फरक आ जाता था साधरन से आलू का इस्तिमाद सुरू करने पर एउरोप के गरीवों की चिंद्री अमूल लोग से बदल गई उनका भोजन बहतर हो गया उनकी ओसत उमन बढ़ने लगी आयलेंड के गरीब कास्तकार तो आलू पर इस हद तक निर्भर हो चुकी कि जब 1840 के दसक में दसक के मद्द किसी बीमारी के कारण आलू की फसल खराब हो गई तो लाप लोग भुकमारी के कारण मौत के मुल में चले गए अभी भी तो हम लोग देखते हैं आलू का किस तरह से फ्रयोग किया जा रहा है सबसे सस्ता एक समय हम लोग देखते हैं सैन मुझे लगता है कि आलू ही रहता है सब जीयों में हल समय तो ये भी बैस वीकन का ही एक प्रभाव है अब बात करते हैं विजय बीमारी और व्यापार 16 वी सदी में जब एउरोपिय जहाजियों ने एसिया तक का समुदरी रास्ता ढूंड लिया विपश्चिवी सागर कुपार करते हुए अमेरिका तक जा पहुंचे तो पूर आधुनीक विस्व बहुत छोटा सा दिखाई देने लगा आज तो आप सोचिए कि आज तो ऐसा लगने लगा कि एक मतलब परिवार की तरह लगने लगा है कि हम एक दिन में आप चाहें तो कहीं भी पहुंच सकते हैं कहीं भी आ सकते हैं इतना सुपरफाष्ट मतलब हम सोचिए हमारे पास टेकनोलोजी आ चुकी है इससे पहले कई सदियों से हिंदमास अगर की पानी में भलता पूलता ब्यापार तरह तरह की सामान लोग ग्यान और परमपरायें एक जगे से दूसरी जगे आ जा रही थी भारती और मादीम में इन परवाहों की रास्ते में एक एहम बिंदू था पूरे नेटबर्क में इस लाके का भारी महत्त था एउरोपियों के दाखले से यह आवाजाही बढ़ने लगी और इन परवाहों की दिशा एउरोप की तरब भी मुड़ गई अपनी खोज से पहले लाकों साल से अमेरिका का दुनिया से कोई संपर्ण नहीं था लेकिन 16-20 सदीर से उसकी विसाल भूमी और बेहसाब फसलें बखनिच पदात हर दिशा में जीवन का रूप रंग बदलने लगी आप कहिए कि हमारा अगर कोई कहता है अमेरिका बढ़ा है तो कहिए कि हमारी सब्धा सबसे कोना पुरानी है समझ रहे हैं कहते हैं कि कल नेता कहते हैं कि मैं भारत को बच जाने की बात करना हूँ भारत कोई छोटा भोटा वो नहीं है सब्द ना कोई भोगलिक इस्तिती है ऐसली के कोई आए और उठा की ले जाए हमारा इतिहास आप सोची कि हजारों साल पहले का है जब कोई धर्ती बन नहीं था तब भी भारत था आज भी है और हमेशा रहेगा नेता दो बस रोटी सेंखने की बात पर ही इस तरह की बातें करते रहते हैं भारत को बचाने की आपको लगता है कि भारत को बचाने की जरूरत है वो बैसा ही हाल है कि बन बचाने की बात की जा रही है अरे भाई बनों ने हमें बचा के रखा हुआ है हमारी वक्षाद इतनी नहीं है कि हम बनों को बचाने की बात करें कम से कम मस इतना है कि छेवरचाड मत करिये बनों से आज के पेरू और मेक्सको में मुझूद खानों से निकलने वाली कीमती धातुएं खासतोर से चांदी ने भी इउरोप की संपदा को बढ़ाया और बश्चिमेसिया के साथ होने बाले उसके व्यापार को गती बिदान किये सत्तरवी सदी के आते ते पूरे इउरोप में दच्छन अमेरिका की धान संपदा के बारे में तरह तरह की किस से बनने लगे इनी किनवन दंतियों की बदोलत वहां लोग एल डॉराडो को सौने का सहर मानने लगे और उसकी खोज में बहुत सारी खोजी अभियान भी सुरू किये गए या पुच्छे तो देख रहा है ऐसा है देख रहे होंगे आतलो आयलेंड में आलू अकाल एल एल डेड लंदन न्यूज पिपर 1869 की एपिपर फसल कट जाने के बाद बच्चे कुचे आलू की उम्मीद में खेत की मिट्टी खोथते बच्चे 1845 से 1849 की बीच पड़े भयानक आयरे सालू अकाल के दोरान आयलेंड लगभग आपका दसलाग लोग मरी के कारण मारे गए थे इससे दुगने लोग काम की तलास में घर बार चोड़ तब दूसरे इलाकों में चले गए थे 16 भी सदी के मद्द तक आते आते पुर्दगाली और इस्पेनिस सेनाओं की बिजए का सिलसला सुरूं हो चुका था उन्होंने अमेरिका को उपने वेस बनाना सुरूं कर दिया था और येवरोपिय सेनाओं के बल अपनी सेनिक तागत के दम पर नहीं जितती थी इस्पेनिस बिजएताओं के सबसे सकती साली हत्यारों में परामपरागत किस्म का सेनिक हतियार तो कोई था ही नहीं यह हतियार तो चेचक जैसे कीटाडू थे जो इस्पेनिस सेनिकों और आपसरों के साथ वहां जग पहुँचे थे लाकों साल से दुनिया से अलग धलग रहने के कारण अमेरिका के लोगों के सरी में ये रोप से आने वाली इन बीमारियों से बचने का बचने की रोप पिती-रोधी चमता नहीं थी और आप सभी जाते हैं कि पुर्दगाल सबसे पहले हमारे देश में आये और सबसे बाद में आप समझते हैं कि 1971 तक हमारे देश में रहते हैं सबसे बाद में छोड़ कर जाते हैं और पिती-रोधी चमता की बात इसलिए की जाती है समझे आप लोगों को पोलियो का टीका क्यों लगा जाता था बच्पन में इसलिए लगा जाता था कि आंगे आने वाले समय में अगर पोलियो वायरस आप पर अटेक करता है तो आपके यह सुरक्षा कर सके ठीक है तो अमेरिका की लोगों के पास इस तरह की पिती-रोधक चमता थी ही नहीं तो वो इस विमारी से कुछ जाना भी परभावित होते थी अभी भी तो आप सुनते रहते हैं जैवी खत्यार आप सुनते रहते हैं कई तरह की इस तरह की जीवों की विभाव की जाती अभी से इस वायरस की भी बात की जा रही है कि चाइना ने इसे एजाद किया है दुनिया को परभावित करने के लिए जैवी क्योट New England State मैसा चुट बे कालोनी के पहले गवर्णर जॉन बिन्थोन ने मई 1634 में लिखा था कि छोटी चेचक उपनिवेस कारों के लिए इस सुर का बर्दान है देशी जन्ता चोटी चेचक के कारों लगबग पूरी खतम हो चुकी थी इस तरह परमेसर ने हमारी मिलकियत पर हमें मालक्याना दे दिया है एक बात और आपको बताऊ एक समय हुआ करता था कि इस तरह की महामारी आय करती थी और गाउं के गाउं साप हो जाये करते थे उस समय आप सुचे कि कुछ जाना ही प्रभावित हुआ करते थे लोग और उस तरह इस तरह की सुविधा भी नहीं थी अपचार की तो आप समझे ये भी एक तरह का योद्धी हुआ करता था कि विगना लड़े खतम फलसरूप इस नए स्थान पर चेचक बहुत मारक साबित वी एक बार संपन सुन होने के बाद तो यह वीमारी पूरे महादिम में फैल गई जहां यूरोपे लोग नहीं पहुंचे थे वहां के लोग भी इसकी चपेट में आने लगे इसे पूरे के पूरे समुदाय को खतम कर डाला इस तरह गुस्पेटियों की जीत का रास्ता आसान होता चला गया आसंतुष्ट जो इस फापित विस्वासों और तरीकों को नहीं मानता हो आप भी तो कहते हैं कि हम आसंतुष्ट हैं इस तरह के विस्वासों से तरीकों से वही सब्द होता है आसंतुष्ट बंदूकों को भी खरीद कर या छीन कर हमलावारों के खिलापी इस्तेमाल किया जा सकता था पर चेचक जैसी बीमारियों के मामले में तो ऐसा नहीं किया जा सकता था क्योंकि हमलावारों के पास उससे बच्चाओ का तरीका भी था और उनके सरी में रोख पिती रोधी चमता भी बिखसित हो चुपी थी एक बात आपको बताओं अभी जैसे कुरोना महामारी को आप लोग ले लिजे माल लिजे चीन ने इज़ाद कि चीन ऐसा करें कि अपने हाँ इसे इज़ाद करके इसका टीका बना कि अपने लोगों को दे दे और उसके बाद ये क्या करें कि बाहरी देशों में भिध्या हो इसने माल लिजे एक बार एक मालने की बाद के जा रही है तो आप देखेंगे कि चेन की जंता तो सुरक्षित है ना बाकी देश फिरवावित हुए और आप सोचिए जब तक इसकी बाहरी देश इसका टीका खोजेंगे तब तक आदी दुनिया हसाब हो चुकी होगी तो इसी तरह कि उस समय भी उपयोग कर देते इस कामों को उन्नीसवी सदी तक इउरोप में गरीवी और भुकाई समराज था शहरों में बे इसाब भीड थी बीमारियों का बोलबाला थी धार्मिक टकराओ आम था धार्मिक आसंतुष्टों की को कड़ा दंड दिया जा तता इस बज़े से हजारों लोग इउरोप से भाग कर अमेरिक एससे क्या हुआ था कि वेस्टविकण का एक और प्रिवाव आपको देखने को मिलीगा कि जो आपने देखा होगा अभी भी आस्वेट, जड़ब होती रहती है अमेरिका में भी होती रहती है अभी में तो आपने देखा कि नेलसार मंडिला साहब हुए उन्होंने काफी तक इस पर control भी किया है समझ रहे अभी भी अमेरिका हुए आपको इस तरह की जड़ब देखने को मिलती रहती है हम लोग Tamil की बात करते हैं सिलिलंका में भी Tamil लोग देखने को मिलते हैं तो क्या हुआ करता था कि अंग्रेज क्या करते थे कि हमारे हां के कामकारों अन्न देशों में ले जाकर हुआ काम करवाते थे और वो लोग वहीं बस जाते थे यही अफीका का हुआ कि अफीका की लोगों को अमेरिका ले गए बाकी देशों में ले गए यह लोग वहीं बस गए इन्ही को आसुरित कह देते हैं और इन्ही के साथ भेदभाव नसलिये भेदभाव भी किये जाते हैं 28 सिदाप्दी का काफी समय बीच जाने के बाद भी चीन और भारत को दुनिया के सबसे धनी देसों में गिना जाने लगा था ACI ब्यापार में भी उन्ही का दबदबा था लेकिन विसे सब्गों का मानना है कि पंदरवी सदी से चीन ने दूसरे देसों के साथ अपने संबंद कम करना शुरू कर दी वह दुनिया से अलग दलग पढ़ने लगा चीन की घरती भूमिका और अमेरिका की बढ़ती महत्त के चलते विस ब्यापार का केंद पश्चिम की ओर के सखने लगा अब यूरोप की विस ब्यापार का सबसे बड़ा केंद बन गया है एक समय आप देखते थे कि यूरोप बहुत ही गरीब हुआ करता था यह दूसरे का चूण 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 कर अमीर हो गया इस पिक्चर्स को आप लेग देख रहे होंगे आप सबी गुलामों की खरीद फरोप निव ओर्लियंस एल इस्टेट ट्रेड लंदन निवज 1859 की बात ही एक खरीदार निलामी के लिए कतार में खड़े गुलामों को गौर से देख रहा है इस चित में चार ओरतें और लंबी टोपिया पहने साथ कुरसों की साथ दो बच्चे भी विखने के लिए खड़े हैं अच्छी कीमत पाने के लिए गुलामों को अफसर पढ़िया कपड़ा कपड़े पहना कर बाजार में लाया जाता था वह समझी आप लोग कि आज आप लोग पसू की बात करते हैं कि आपने कई वार सुना भी होगा कि आप लोग Coronavirus की यहां किसे पसू मेला लगता है वहाँ पसू ले जाया जाता है और उन्हें अच्छे से रख दिया जाता है फिर खरीदार आते हैं, उनकी निलामी कर थे हैं उन्हें खरीद के ले जाते हैं तो इस यही हाल एक समय हमारे यहां की इंसानों का फाल था, हमारे यहां के देख लिए फिर या दच्छे डपीका के देख लिए, गरीब देश थे, गरीब थे तो कि यह करते थे कि एक जगे से दूसरे जगे गुलामों की खरीद फरुक्त होती रहती थी, अब चलते हैं, 19-बी सताब्दी की बात करते हैं, 1815 से 1914 की बात करते हैं, 19-बी सदी में दुनिया तेजी से बदल लगी, आर्थिक, राजनितिक, सामाजिक, सांस्कितिक और तकनिकी कारकों से पूरे के पूरे समाज की काया पलट कर दी, और विदेशी संबंदों को नए ठर में धाल दिया, अल्थ सास्किरियों ने अंतराष्टी आर्थिक बिनीमन में तीन तरह की कलतियों या प्रवाहों का उलेक किया है, इनमें पहला प्रवाह ब्यापार का होता है, जो 19-बी सदी में मुक्रोप से बस्तू हों, जैसे कपड़ा या ग्याउंग आदी, कि दिर गाउदी के लिए दूर दराज खिलाखों में निवेश कर दिया जाता था, एक तरह से आप कह सकते हैं कि आज आप देखते हैं कि अमेरिकी कमपनिया हमारे देश में भी निवेश करते हैं, कई लोग आप देखते हैं कि हमारी कमपनिया अफगानिस्तान इस तरह के दे आबाजाही के मुकाबले से में कों कि आबाजाही का पर प्रयाद जानदा सलते हैं और बंदिसें लगाई जाती थी फिर भी यदि हम इंतिने प्रवहाओं का एक साथ अध्यान करें तो 19 सदी की 20 अर्थवरस्था को जानद अच्छी तरह समझ सकते हैं पर वहार का मतलब होता है कि एक जगह से दूसरी जगह ले जाना आन ठीक है अब बात करते हैं विस अर्थवरस्था का उदय देखते हैं इस विसाय को समझने के लिए सबसे पहले उद्धोगेक यूरोप हैं खाद उत्पादन और उकुहों के बदलते रोज्जानों पर विचार करें तो बेहतर ह उसे सभी देश भोजन के मामले में आत्मिरवर्व होने कपरियास करते रहे हैं लेकिन 19-20 सदी के बेटेन के बात अलग थी अगर वो समय बेटेन खाद आत्मिरवर्था के रास्ते पर चलता तो आहां के लोगों का जीवन इस्तर ग्यों जाता और सामाजी एक तनाव फेलत आईए देखें कि असंका के पीछे क्या कारण था कि अठारवी सदी के आखरी दस्तरकों में बेटेन के सर आबादी तेजी से बढ़ने लगी थी नतीजा देश में बोजन की मांग भी वड़ी जैसे जैसे सहर फेले और उद्दोग बढ़ने लगी किरसी उत्पादों की मा पावंदी लगा लाउ की थी उन्हें कौन लोग इसे भी याद रखे कौन लोग कहा जाता था खादपदार्तों की उची कीमतों से परेशान वो दोगपतियों और सहरी बासिंदों ने सरकार को मजबूर कर दिया वह कौन लोग को फॉरन समाप्त कर दिया गया और आप भी जानते हैं कि सामान दिससी बात है कि जन्तंख्या बढ़ेगी तो इस तरहे कि खादपदार्तों की मान तेजी से बढ़ेगी ठीक मर्म कोन लोग की नरस्त हो जाने के बाद बहुत कम कीमत पर खादपदार्थों का आयात किया जाने लगा आयातित खादपदार्थों की लागत बेटिन में पैदा होने वाले खादपदार्थों से भी कम थी खालसरू बेटिस कर्षानों की हालत बिगड़ने लगी क्योंकि वे आयातत्माल की कीमत का मुकाबला नहीं कर सकते थे विसाल गूबागों पर खेती बंद हो गई और हजारों लोग बेरोजगार हो गए गाहों से उजड़ कर या तो सहरों या फिर दूसरे देसों में जाने लगे ये इस्तिती आज भी देखते हैं आप लोग कई वार आपने देखा होगा कि जो बाहरी देसों से हमारे याँ खाद आयात होता है तो उन पर भी टेक्स लगा दिया जाता है टेक्स इसलिए लगा जाता है क्यों कि आप जानते हैं कि हमारे यहां की किसान है, उनकी हालत गंबीर हो सकती है, उनकी पसलों का आप सोचे कि गहूं को ले लिजे, आपके देश में कोई उत्पादन कर आए किसान, उगा रहा है गहूं को, तो उसका खरच आ रहा है एक किलो गहूं को उगाने में 15 रुपे, और बाहरी देशों से लोग एक तरह से ड्यूटी भी लगा देते हैं उस पर, टैक्स लगा देते हैं, जैसे क्या होता है कि दोनों बरावर पर पहुंच जाते हैं, जब खादपदार्थों की कीमतें गिरावट आई, तो बेटेन में उब्भोक का इस्तर बढ़ गया, 19 भी सधी के मत्रम से बेट रोस, अमेरिका, आउस्टेलिया, दुनिया के हर हिस्ते में बेटेन का पेट बनने के लिए जमीनों को साफ करने करके खेती की जाने लगी, खेती के लिए जमीन को साफ कर देना ही काफी नहीं था, खेती हर अलाकों को बंदरगाओं से जोड़ने के लिए रेलेवे की भी ज यानि नए घर बनाना और नए वस्तियां बनाना भी जरूरी था इन सारे कामों के लिए पुझी और स्रम की जरूरती इसके लिए लंदन जैसे बित्तिय केंदों से पुझी आने लगी अमेरिका और ऑस्टेलिया जैसे जिन इस्तानों पर मजदूरों की कमी थी वहां लोगों तो आपने देखा है कि सबसे जवर्जस्त कटाई अगर बनों की हुई है तो इसी समय हुई है समझ रहे हैं 19-वी सदी में यूरोप के लगबग 5 करोर लोग अमेरिका औस्टेलिया में जाकर बस कई माना जाता है कि पूरी दुनिया में लगबग 15 करोर लोग बहतर भविस्ट की चाह में अपने घर बाद छोड़ कर दूर-दूर की देशों में जाकर काम करने लगे रोजगार की एक तरह से आप कह सकते इतल्यास इस पेक्टरस को आप देख रहे हैं अमेरिका को रवाना होते आपरवासियों से लदे जहाज का चित है एम डवलू रेडले ने 1869 की बात की जा रही है कबकि 1869 की जिस समय हमारे देश में गांदी जी एक का जनब होता है समझ रहे हैं इसी समय अठारे सो नबतर में ही थोगा था गांदी जी का जनब जनब पूरी दुनिया को बदल के रख दिया हमारा ही देश नहीं उनका पूरी दुनिया में आपने दिखा है बोल बाला रहा है एक बोल जो आप धोती पहनता था आपने देखा है किस तरह इसे लाटी से एहनसा का रास्ता अपनाते हुए तो आप समझेए कि एहनसा के रास्ते पर चलकर भी आ जाती मिल सकती है जहाज पर चड़ने का इंतजार करते आयरी सा विवासियों का चित माइकेल फिटज जराल अठारे सुचोहत्तर की बात है यानि कि एक जगे से दूसरी जगे काम करने के लिए लोग जाती हुए अठारे सो नब्बे तक एक बैस्विक क्रिसी अर्द विवस्था सामने आ चुकी थी इस गटना के साथ थी सरम विस्थापनों रोजानों पूंजी प्रवाद पारस्तितिकी और तकनीक में गहरे बदलावा चुके थी अब भोजन किसी आसपास के गाउं या कस्पे से नहीं बलकि हजारों मील दूर से आने लगा था अब अपने केतों पर खुद काम करने के बाले किसान यह खाद पतार पैदा नहीं कर रहे थी अब यह काम ऐसे उद्दोगी के मजदूर करने लगे थी जो संभावता हाल ही में वहां आये थी और ऐसे खेतों में काम कर रहे थे जहां महज एक पीड़ी पहले संभावता खेट जंगल हुआ करते थे यानि कुछ समय पहले जंगल हुआ करते थे उनी को साफ करके इस तरह के खेत बनाए गए खाद पदार्तों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए रेलवे का इस्तेमाल किया जाता था रेलवे का नेटवर्ग इसी काम के लिए बिचाय गया था पानी के जहाजों से इसे दूर देशों में पहुंचाय जाता था इन जहाजों पर दच्छेड यूरोप, एसिया, अफीका और केरीवियाई दूइपसमों के मजदोरों उसे बहुत कम बेतन पर काम करवाया जाता था अभी आप देखते हैं हमारे देश से और अफीका से सबसे जाना आप देखते हैं अमेरिका में काम करने के लिए लोग जाते हैं किस लिए जाते हैं क्योंकि आपने देखा है हमारे देश के सस्ता सरम मिल जाता है हमारे आप समझ सकते हैं कि आप अपने ही देश की इस्तिती ल नहीं है कि हम किसी उसमा कोई देंस के क्ते हैं मित्तर चलाईगा फैक्टरी के लिए लिए और उवह क्या चाहिएगा कि सस्ता मिल जाएं सस्ता आप सबही सब्धाएं मिल जाएं जिससे आधिक से अधिक लावों आगे बरते हैं बहुत छोटे पिरामाने पर दें सही लेकिन इसी तरह के नाटकी बदलाव में अपने यहां पंजाब में भी देख सकते हैं यहां बेटिस बार सरकार्ने अर्ध रेकिस्थानी परती जमीन को उपजाव बनाने के लिए नहरों का जाल बिचा दिया ताकि नेरियात के लिए गहों और कपास की केती की जाए सके नए नहरों की सिचाई वाले इलाकों में बंजाब के अनिस्थानों की लोगों को लाकर बसाए गया उनकी वस्तियों को कैनाल कॉलोनी नहर वस्ति का कहा जाता था भोजन जो सरफ एक उधारन मात है कुछ ऐसी ही कहानी कपास की भी थी रही है जिसकी दुनिया भर में बड़े परमान पर क्यती की जाने लगी थी ताकि बेट इस कपड़ा मिलों की मान को पूरा किया जा सके रवड की कहानी भी इसी तरह इससे अलग नहीं है विविन चीजों के उतपादन में विविन इलागों ने इतनी महारत हासिल कर ली थी कि 1820 से 1914 के बीच विश्व ब्यापार में 25 से 40 पीस दी गुना विद्धी हो चुकी थी इस ब्यापार में लगबग आप 63 सत हिस्सा प्रात्मिक उतपादों यानि गयों और कपाश जैसे किरसी उतपादों और कोईले जैसे खनीज पदार्थों का भी है याद रखिए अंग्रियज्म के आने के बाद बहुत कुछ बदला आपने देखा है कि तरह तरह की खेती की जाने लगी है और रेलीवे लाइनों का भी बिच्छाई गई हुई है आपने देखा है कि आपने बंदरगाहों का नीभी निर्माट किया गया है कि एक जगह से दूसरी लिए गए खात द्यान बेजने में परेशानी ना हो तकनीक की भूमक्या की अगर बात करें तो इस गटना किरम में तकनीक की क्या भूमक्या रही है रेलेवे भाब के जहाद, टेली गराफ ये सब तकनीक की बदला वहुत महत्पून रहे है उनके बिना 19-वी सदी में आये परिवर्तनों की कलपना नहीं की जा सकती है तकनीकी प्रगिती अकसर चोतरपाथ, सामाजिक, राजनितिक और आर्थिक कारगों का वैडाम भी होती है उधारन के लिए उपनिवेशी करण के कारण यात्यायादों परिवहन साधनों में भारी सुधार किया गया तेज चलने वाली रेल गाडियां बनी, भोगियों का भार कम किया गया जलपोतों का अकार बढ़ा, जिससे किसी भी उत्पात को खेतों से दूर दूर के बाज़वरों में कम लागत और जन्दा आसानी से पहुंचाया जा सके एक बार अभी सुनिये 1947 के बात की ही बात है हम लोग बहारी मात्रा में गयों भी आयात किया करते थे कहा जाता है कि रिलालबाद सास्तिरी का योगदान है कि हम लोग आज आद मरवर है खेती में यानि कि गया हूँ खाद्यान हमारे दिये परयाप्त हो जाता है हमारे देश में लेकिन इससे पहले आपने देखा है कि बहुत बड़ी मात्रा में हम लोग आयात करती थे अमेरिका जैसे देशों से एच जित आपको दिख रहा होगा इस स्कीन पर दा इसमित फील्ड किलब पसु बाजार 1859 में इल इस्ट्रेटेड लंदन यूजका मेलों में किसान अपने पाल्तु जानवर लाते थे जिनकी वहाँ खरीद फरोप्ति भी की जाती थी इसमित फील्ड में लंदन का सबसे पुराना पसु बाजार था 19. सदी के मद्द में इसमित फील्ड के पास एकविसाल मुर्गी एवं मास बाजार खोला गया था जहां से देश के सभी बड़े मास आपोर्ती केंदों को रेलवे लाइन जाती थी यहां आप देख रहे हैं यह हैं पसु मास उत्पादों की व्यापार से इस पिक्रिया का चांदाजा मिलता है और 1870 की दसक तक अमेरिका से यूरोप को मास का निर्यात नहीं किया जाता था उस समय के वल जिन्दा जानबर ही भेज़े जाती थे जिन्हें यूरोप लाग ले जाकर ही ताटा जाता था लेकिन जिन्दा जानबर बहुत जाना जगय गिरते थे बहुत सारे तो लंबी सपय में मर भी जाते थे या फिर बीमार पढ़ जाते थे बहुतों का बजन गिर या फिर खाने के लायक नहीं रह जाते थे इसी वज़ए से मास खाना एक महेंगा सौधा था यूरोप के गरीबों की पहुंच से बाहर था दूसरी तरह पूंची कीमतों के कारण मास उत्पादों की मांग और उत्पादन भी कम रहता था नई तकनीक के आने पर या इस्तिती बदल गई पानी के जहां जो में रिप्रेजरेशन की तकनीक इस्ताफित कर दी गई जिससे जल्दी खराब होने वाली चीजों को भी लंबी यात्राओं पर ले जाया जा सकता था आपकी आद देखते हैं कि आप जो भी मास लेते हैं जो भी आप लोग खाते होंगे कई लो तक वहां से डारेक्ट आप लोग ले रहें तो हो सकता है बना आप देखते हैं कि फ्रेजरों में रखकर आती है बरत उसी को आप लोग खरीदते हैं यार बखिए ऐसा भी होने लगे आप सुचिए कि माली ये बकरी है ठीक है बकरी बकरे इनका मास इस तरह सी हमारे देश म को मिलती है इनका मास काट की इनके जो भी बाग की खराब सामान मतलब खराब इनका जो भी है इनमें जो मैन उपयोगी है जो खाने लिए युग है उसे काट कर एक मतलब इस तरह से पैकेट बनाए जाए कि भीजने लगे एक जगए से दूसरी जगए सप्लाइ करने लगे तो आप सोचें कि गाउं में ही इस तरह की बात होने लगीगी कि वहां से मास काटिये और जो जरूरत का सामान है उसे निकाली हो बाकी वहीं फेक दीजे तो यहीं हुआ करता था इरों में आप देख रहे हैं कि जब जिन्दा जानवरों को लाते थे कई मर जाती थे कई बीमार पड़ जाते थे आप समझ रहे हैं कि मतलब बहुत थानी हुआ करती होगी उसके बाद आप देख सकते हैं कि बदला हुआ तकनीक आई और आपने देखा कि वहां से मास ही निर्यात होने लगा एक जगह से दूसरी जगह अब जानवरों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना नहीं पड़ता था इसके बाद तो जानवरों को यात्रा से पहली ही मारा जाने लगा अमेरिकी आउस्टेलिया नियुजी लेंड सब जगे से जानवरों की वज़ाए उनका मासी एउरोप बेजा जाने लगा इससे नाकेबल समुद्री आत्राओं में आने वाला खरच कम हो गया बलकि एउरोप में मास के दाम भी गर गए एउरोप के गरीवों को जिन्दा बिवित्ता पूर्ट खुराक मिलने लगी पहले उनके पास सिर्फ आलू और ब्रेड होते थे अब बहुत सारे लोगों के भोजन में मासार मक्षन वा अंडे भी सामिल हुए जीव इस्तिती जीवन इस्तिती सोधिरी तो देशों में सांती स्ताकित होने लगी और दूसरे देशों में समराजवादी मसुवों को समरतन भी मिलने लगा आप ही सोचे कि एक ज्याज पर आप चलिए माल दीजे कि दस बकरी ले जा रहे हैं और अगर आप चाहें तो एक बकरी कि जगे मास की मास में हम लोग इनहें बदलें काटकर ले जाए पूरा मास निकाल के जो जरूरत का है तो एक बकरी की जगे पूरा सोची दसका जो 10 वकरी हों flight यों उनका इस्तान आ जाएगा मास कि अगर हम लोग इनहें बदल के करें तो इसमें क्या होगा कि अधि कि किसांद्रा जल्पोत पर लाजा जा रहा है इल इस्टे ट्रेड लंदन नीज 1878 की बात है मास्क का निर्याद तभी संभा हो पाया है जब जहाजों को ठंडा रखने की वेवस्ता कर ली गई है क्योंकि क्या होता है कि मास्क खराब भी हो जाते हैं कोई भी बस तो आप सबस्काइब टक जाते जाते खराब हो जाता था लेकिन आज हम लोग देखते हैं 102-3 दिन तक भी रखा रहता है धूर आप लोग कही सब्जियामी देखते हैं कि फ्रेश रखे रहते हैं आप लोग उसमें आप लोग रख देते हैं और 25-26 दिन काम चलाते हैं ठीक है? तो 1927 के आखिर में आखिरी दसकों में ब्यापार बढ़ा बाजार तेजी से फैलने लगे या केबल फैलते ब्यापार और संपर्नता का ही दौर नहीं था हमें इस विक्रिया के स्याय पक्ष को भी नज्जर अंदाज नहीं करना चाहिए ब्यापार में जापे और विस्त और कटता का एक परिड़ा में भी हुआ है कि दुनिया के बहुत सारे भागों में सुतनता और अजीबका के साधन चिनने लगी उन्नीसवी सदी के आखिर दी दसकों में इवरोपीयों की विजयों से बहुत सारी कष्टदायक आर्थिक सामाजी और पारस्तित की परिवर्थन और ओपन इवरी से समाजों को विस अरद्वयस्था में समाहित कर लिया गया इसका सीधा मतलब है कि आप लोगों ने देखा होगा कि एक समय हमारे आंके जंजातियों पर कभी किसी तरह की पिती बंद नहीं लगाए गया है कोई भी राजा माहरा आजा हुआ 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 वो जंगलों के स्वामी हुआ करते थे वो जिस भी पेड को काटना चाहे हैं जहां भी बसना चाहें बस सकते थे लेकिन आपने दिखा है कि अंग्रेजों के आने के बाद तरह तरह की पिती बंद जेल ने पड़ है उन्हें तो उन्हें भी बगावत का आंगे देखा है आदिवासियों का भी युगदान जंजातियों का भी युगदान जंजाती आंदोलन आदिवासी आंदोलन समझ रहे हैं तो इससे यह भी फरक पड़ा है कि उपने विल स्वास से यानि कि अंग्रेजों के व्यापार जो भी इस तरह की व्यापार ने थी हुए कि कई आजिक आंदोलन भी हुए हैं तो ये क्यों हुए क्योंकि इसमें बदलाओ किया जा रहे थी और ये बदलाओ समाज की विप्रीद थी जरा अफीका की मांचित को देखे आप आएंगे कि वहां की कुछ देशों की सीमाएं तो बिल्कुल सीधी लकीर जैसे हैं मानों उन्हें इसके अल रखकर खीची गया हो दुरभाग गबस यही हुआ भी है था अफीका पर कपजे की कौसित में लगे पिती दुन्दी इवोपियर ताक्तों ने अपने अपने इलाके बाटने के लिए प्रा इसी तरही के का साहरा लिया और 1885 में यूरोप के तागत बर देशों की वर्लिंग में एक बेटन हुई जिसमें अपीका की नक्से पर इसी तरह की लखीरें खीच कर उसको आपस में बाट लिया गया यह 1885 की वही बात है जो महारे देश में एक कॉंगरिस की स्थाफना हुई थी एक राष्टी यह मंच में लाग हुआ था और इसमें भी बहुत राष्टबाद का उदय एक तरह से हुआ क्योंकि उससे पहले आप देखते थे कि अलग-अलग संगठन हुआ करते थे सभी को साथ लेने की एक कोई विवर्ष्था नहीं थी यह संगठन आया हुआ सबको जोड़कर आंगे एक दिसा दी आंदुरन को अब आप सूचिए कि चलिए आप लोग मान लीजिए कि आप भारत हैं हमारे देश के कुछ सकती साली आप सूचिए लोग जाएं और हो कास हो ठीक है चाइना पर कभजा कर लिते हैं चाइना पूरे हमारे अंडर में आ जाता है honor miya दस सक्तिया है हमारे देश में ठीकित दसक्तिया हुआ आपने अपने बट्वारे को लेकर लड़ती जगठती रहे तो इन सभी के भीचे ंड्र將 होता है और एक लाएं आप आपके अलाके में यह पढ़ता है आसे राज आप यहाँ करेंगी यह करेंगी तो यही होगा अफीका में भी आप देख रहे हैं यह मुरको अल्जीरिया इस्पैनिस सहारा रियो डीजिनो औरो पोर्ट गीनो सेरा लियोन आईवरी कोष्ट दच्चिडपीका मेडागासकर पड़रा चोही है जहां हमारे गगदेगी भी कुस्तमय के लिए रहेते हैं यह जो आपको दिख रहा है यह किसका है यह है जर्मन का यह आपको दिख रहा है यह बेल्जियन का यह आपको दिख रहा है यह बेटेस का और ए आप देख रहा है यह फ्रेंच क्या है फ्रेंच का और ए सब देख रहा है आपको ए ए है जर्मन का ए आपको देख रहा है ए है ए देख रहा है इतालवी का और ए देख रहा होगा आपको ए है पुर्द गालों का किसका पुर्द गाली का यह आपको दिख रहा होगा यह है Spanish का और बाकी यह है बैटिस Dominion का और फिर आपका सुतंत बचता है ठीक है कुछला का सुतंत तो एक तरह से कहिए कि बटवारा हुआ है इन सक्तियों में सभी मुख सक्तिया हुआ करती थी यह सभी और इनके वी चपीका को लेकर जो भी जगता हुआ उसके बाद बांट दिया गया है ठीक है 19-20 सधी के आखिर में बैटेन और प्रांस ने अपने सासन वाले विदेशी चेतपल में वारी बिद्धी कर ली थी बेल्जियम और जर्मनी नए उपनेवेसिक ताकतों के रूम में सामने आए पहले स्पैन की कबजे में रह चुकी कुछ उपनेवेसवादों पर कबज़ा करके 1890 की देसक में आकरी वरसों में सभी तराज अमेरिका भी उपनेवेसिक ताकत बन गया था यानि कि अमेरिका भ ऐखर में उपनेवेसित अपीका का मान चीत था ठीक है आजा आज आप लोग इससे ही तो अपीका कहते हैं अपीका माधी इस बॉक्स को भी देख लेते हैं मद अभीका में सर हेनरी मौर्टन इस्टेनली इस्टेनली एक पत्कार और खोची थे निवार्ट हेरल्ड ने उन्हें कई साल पहले अभीका गए लिविंग श्टन नामक मिस्री की कोच करने के लिए बेजाता उस जमाने के अन इउरोपिय और अमेरिकी अनवेसकों की बाती इस्टेनली भी हत्यारों से लेस होकर गए थे उन्होंने वहाँ जाकर इस्थानिये सिकारियों यह उद्धाओं और मजदूरों को एकटा किया इस्थानिये कभीलों के साथ लड़ाईयां लड़ी अफीकी भूदेस की पड़ताल की और विविन इलागों की नक्से भी बनाए बाद में इनको जो और अनवेसनों से अफीका को जीतने में मधद भी मिली ऐसे भोगोलिक अनवेसन केवल विज्ञानिक जानकारियां एकटी एकटा करने की सामानिक्छा से पेरित नहीं दोती उनका समराजवादी योजनाओ से सीधा संबंद भी होता था इस चित्र को आप देख रहे हैं विए यही है मधद भीका में सरहंज़ी मॉर्टन इस्टेंली और उनकी टोली यह आपका इल इस्टेड टेड लंदन इस्टेड पर है अठारे सोच एकटर की एकटर है अब बात करते हैं हम लोग रेंडर पेस्ट या मवेसी पिलैड यानिकी बीमारी अफीका में 1890 की देशक में रेंडर पेस्ट नामक बीमारी बहुत तेजी से पहल गी मवेसियों में पिलैड की तरह पहलने वाली इस बीमारी ने बीमारी से लोगों की अजीब का विस्थानिय और द्विस्ता पर गहरा असर पड़ गा यह इस बात का अच्छा उधारन भी है कि ओपने वेसिक समाजों पर यूरोपिय समराजवादी ताक्तों के परवाव से बड़े करवाने पर क्या असर पड़े इस उधारन से पता चलता है कि हमलों और विज्यों के इस योग में गोड दुरघरन बस फैल गई मवेसियों की बीमारी ने हजारों रोगों का जीवन बभाग बदल कर रख दिया दुनिया के साथ उनके सम्मंदों को नई सकल में डाल दिया जिशकी हम लोग की बीमारीओं की बात कर रहे थे न उसी कित्फ बात कर रहा हूं पराचीन काल से ही अफियका में जर्मन जमीन की कभी कोई कमी नहीं रही जब कि वहां की आबादी बहुत कम थी कहां की अफियका महदीब की बात कर vagina सदियों तक अफिकियों की जिन्दगी बहुत काम का जमीन और पालतु पसूँ के सारी चलता रहा है वहाँ पैसे या बेतन पर काम करने का चलन नहीं था 19. सदी के आखिर में अफिका में ऐसे वो बोक्ता सामान बहुत कम थे जिन्हें बेतन के पैसे सिख दीदा जा सकता था अगर आप अफिका के एकसान होते और आपके पास जमीन और पालतु पसूँ होते जिनकी वहाँ कोई कम ही नहीं थी तो साइध आपको यह भी बात समझ में नहीं आती कि बेतन के लिए काम करने की क्या जरूरत है 19-20 सदी के आकर में यूरोपिये ताक्ते अफिका के विसाल बूचित और खनिज बंडारों को दिखकर इस मादिप की और आकर सित हुई और यूरोपिये लोग अफिका में बागानी केती करने और खदानों का दुहन करना चाहते थी ताकि उन्हें बापस यूरोप भेजा ज़र सकी लेकिन वहाँ एक ऐसी समस्या पेस आई जिसकी उन्हें उम्मीद नहीं थी वहाँ के लोग तनक्वाय पर काम नहीं करना चाहते थी यानि कि बेतन पर काम नहीं करना चाहते है। मजदूरों की भरतियों उन्हें अपने पास रोकी रखने के लिए मालिकों ने बहुत सारे हथकंडे अजमा कर देख लिए लेकिन बात नहीं बने उन पर भारी भर कम करलाद दिया गया जिसका भुकतान केबल तभी किया जा सकता था जब करदाता बागानों या खदानों में काम करता हूँ कास्टकारों को उनकी जमी से हटाने के लिए उत्तरादिकार कानून भी बदल दिये गये नए कानूमेंणों में यह वेवस्था कर दी गई कि अब परिवार की केबल एक ही सदस्थ को पैत्तर संपत्ति मिलेगी इस कानूम के जरी परिवार के बाकी लोगों को सरम बाजार में धखिलने की का प्रयास किया जाने लगा खान कर्मियों को बाड़ों में बंद कर दिया गया, उनके खुलया भूमने फिरने पर पावंदी लगा दी, तभी वहां रेंडर फिष्ट नामक बिनासकारी पसू रोग भी फिलने लगा, एक तरह से आप कह सकते हैं कि आप किसी गाउं में जाते हैं, कोई फैक्टरी चालू करते हैं, वहां के लोगों काम करने के लिए बेतन पर तयार ना हो, और आपको इस तरह की सहमेकों की जरूरत है, तो आप क्या करेंगे, कई तरह के हाथकंडे आप भी अपनाएगे, तो इन्होंने अग्रेजों भी उस समय यूरोपी या जो भी सकती साली थे, उन्होंने य दूसरे जगे काम तो करेंगे, पैसे की चाहत में, तो ऐसी तरह के कई कदम उठाएगे, यह आप देख रहे हैं कि याफीका, दचिर अपीका के, ट्रांसवाल स्वड खदानों में खुदाई करते हुए मजदूर, दाग्राफिक 1875 का चित्थे, ठीक है, यह आपको देख आपको पार करना ट्रांसवाल की सेना खदानों तक पहुचने का सबसे चोटा और आसान रास्ता था, विट वॉट, सरेंड, मैं सौनी की खोज, खोज के बारे में तो, बीमारियों और मौत की आसंका, बारास्ती की कटनाईयों के बाब जूद यूरोप के लोग इस अलाके की और दौट पड़े, अठारे सुनब्बे की दसक तक आते आते, दुनिया भर की सेना, सोना उत्पादन में अफिका एक का इस्ता, बीच पितीसत से लिव उपर जा चुका था, आप एक तरह से कह सकते हैं कि यूरोप में मतलब आप समझे कि अफिका में सबसे जना सोना द में दिखाई दी, उस समय पूर्वी अफिका में एरिटिया परहमला कर रहें, इतालवी सेनिकों का पेट भरने के लिए एस्याई देशों से जानवर लाए जाते थे, या बीमारी बेटिस अधीपत वाले एस्याई देशों से आये उनी जानवरों के जरिये यहां पहुंच या एक महादीप से दूसरे महादीम में आसानी से पहुंच जाएगी, तो यही इसी समय भी देखा गया है, अफिका के पूर्वी हिस्से से महादीप में दाकिल होने बाले है, बाली है बीमारी, जंगल की आग की तरह पश्चमी, अफिका की तरह अफिका की तरफ बढ़ने गई, रेंडर पेश्ट ने अपने राष्टे में आने वाले 90-50 मवेसियों को मौत की नीद सुला दी, मैंने बताया ने कि उस समय आप इसे मवेसियों में छोड़ी पसूं में, लोगों का भी यही हाल था, इंसानों का भी यही हाल था, कि आप सोचिए कि अगर छोटी माता या बड़ी चेशक इस तरह की कोई बीमारी आई, गाउं के गाउं साथ कर दिये, कई देश साथ हो गय से, तो इसमें भी यही देखा गया कि 90-30 सत्ता का आप देख सकते हैं, मवेसियों जो पसूं थे, वो मौत के घाड चड़ गये, पसूं को खतम हो जाने से, तो अफीकि पसूं को सरम बाजार में ठकेलने के लिए, वहां के बागान मालिकों और खान मालिकों और ओपनेवेसिक सरकानों में बच्चे खुचे पसूं भी अपने कबचे में ले लिए, बच्चे खुचे पसूं संसादनों पर कबचे से यूरोपिय ओपनेवेस कारों को पूरे देखी जा सकते हैं एक तरह से इसे आप लोग आज के समय में ले लीजिए कोई आप चलिए आप आने जाके सिविल सर्वेंट बनेंगे समझ रहें अभी आप सिविल एस्परेंट है तो आप देखिए कि आप इमांदार रह्माल लेते हैं तो आपको मतलब आप किसी तरह के व हो जाएंगे तो इसी तरह का उन्होंने भी अंगर वहाँ भी यहीं सक्किया थी उन्होंने अफीका में भी यही किया कि आखिर बो लोग दूसरे यानि कि उन लोगों के उपर निर्भर हो जाए एक तरह से वह जैसा कहें वैसा करें इसलिए तरह तरह के हथकंडे अपनाए भारत से अनुबंदित सेमिकों का जाना, भारत से अनुबंदित यानि कि गिर्मिटिया, यानि कि एक जगे से दूसरे जगे ले जाने वाले किसा जो भी सेमिक थे, काम करने वाले थे, इन्हें ही आप लोग गिर्मिटिया कह देते हैं, या पर अनुबंदित कह देते हैं, ठी सेमिकों को ले जाना भी 19 सदी की दुनिया की विवित्ता को पितिवंदित करता है एक जगए से दुवत्री जगए यह तेज आर्थिक बिद्धी के साथ साथ जंता के कष्टों में विट्टी कुछ लोगों की आय में विट्टी और दूसरों के लिए बेजसाब गरीवी इसी के लिए गयते चाय बागानों में काम करने के लिए हमारे भारत से और वहीं इस थाई रूप से बस गए और आज भी देखते हैं बसे हुए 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 19 सदी में भारत और चीन के लाखों मजदूर मजदूरों को बागानों ख़दानों सड़क और रेलवे निर्बार परियुजनाओं में काम करने के लिए दूर दूर के देशों में ले जाये गया और भारती अनुबंदित सेमिकों को खास तरह के अनुबंद या फिर एग्रिमेंट के तरह तहत ले जाये जाता था इन अनुबंदों में यह सरत होती थी कि यदि मजदूर अपने मालिक के बागानों के पांस साल काम कर लेंगे तो भी स्वेदिस लॉट सकेंगे एक आप लोग उन्हें साउथ की कोई मूबी है आप लोग देखते हैं कि कोई क्या करता है कि उन्हें एक तरह से इसी तरह का अग्रिमेंट कर लेता है और विदेशों में बेस देता हूं लोगों को उनके जो भी पासपोर्ट होते हैं उन्हें भी जब कर लिया जाता है उन देखिए आपको समझ में आना चाहिए, मैं तो कहता हूँ कि किसी भी तरह से आप लोग समझें, कहीं से भी कोई भी उधारन अपुट कर सकते हैं, सामिल कर सकते हैं, भारत के जानदातर अनुबंदी सेमिक मौझूद पूर्वी उत्तरपदेश, बिहार, मद्ध भारत और तम उनमें आप देखने को मिलते हैं कि बिहार, उत्तरपदेश की मौझूर काम करने के लिए जाते हैं, उननीसवी सदी के मद्ध, मद्ध में इन इलाकों में भारी बदलावाने लगी, और कुटी रुद्ध्यूख खतम हो रहे थे, जमीन का बाड़ा बढ़ गया था, खानों काम की तलास में उन्हें अपने घर बाड़ छोड़ने पड़े, भारती अनुबंदीत सेमिकों को मुकरूप से करीवे आई, दो इपसमूर, मुकता, तिनीदाद, गुआना, सुरी नाम, मौरीसस या परफीजी ले जाय जाता था, तमिला अपिरवासी, सिलोन यानी कि जिस यह आपके सामने पिक है, दिख रही होगी आपको, तिनीदाद के एक कोको, बागान में काम करते हैं भारती है, गर्मिटिया मजदूर, उननीसवी सदी का प्यारम की बात है, मजदूरों की बंती का काम मालिकों के एजेंट किया करते थे, और एजेंटों को कमीशन मिलता थ बहुत सारे आप्रवासी अपने गाउं में होने वाले उत्फीरन और गरीवी सी बचने के लिए इन अनबंदों को माल लेते थे, एजेंट भी भावी आप्रवासीयों को पुर्सलाने के लिए जूटी जानकारियें देते थे, कहा जाने लगा कि यात्रा के साधन क्यों हों और नई जगे पर काम और बाचीवन के हालात कैसे होंगे, इस बारे में उन्हें सही जानकारी नहीं दी जाती थी, बहुत सारे आप्रवासीयों को तो यह भी नहीं बताया जाता था, कि उन्हें लंबी समद्री यात्रा पर जाना है, अगर कोई मजदूर अनबंद के लिए राजी नहीं होता, तो एजेंट उसका अफ़र्ण कर लेते थे, आप समझी कि उस समय भी अफ़र्ण इस तरह के किड़नेपिंग की बात होती थी, और एक बात और आप, कोई दूसरा अपिकल भी तो नहीं था, आज आप लोग एरान को ले सकते हैं इस मामले में, कि आपने कि एरान चारों तरफ से घर चुका है, कि एरान पर बुरी तरह से अमेरिकाने पिती बंद लगा दी है, आज हम भी व्याबार करने में उससे दर रहे हैं, हम लोगों ने भी कही तरह की योजना है वहां चला रहे थे, रोक दी गई हैं, तो एरान के पास कोई बिकल्प नही और एरान जानता है अच्छी तरह से कि चीन एक मदलब एक तरह सी फसाने वाला काम करता है, कि एक तरस में आप सोना करते थे कि साहुकारों का काम हुआ करता था, कि ब्याद रेड दीजे, रेड इतना दे दीजे कि ये सामने बाला दब जाए आपकी रेड के नीचे, फिर यही एक तरह से खड़ा, समस्याएं खड़ा कर देते थे इन लोगों के सामने में, उननीसवी सदी की अनुबंध व्यस्ता को बहुत सारे लोगों ने नई दास्पता का भी नाम दिया, बागानों में या कारिस्तल पर पहुँचने के बाद मजदूरों को बता चलता था कि जैसी उमीद कर रहे थे, जहां यहां वैसे हालात नहीं है, नई जगए की जीवन या कार इस्तितियां कटोर थी, और मजदूरों के पास कानूनी अधिकार कहने बर को भी नहीं थे, इसके बाब जूद मजदूरों ने भी जिन्दगी बसर करने के लिए अपने तरीके दू आत्मा भी विक्ती के नए रूप खोज लिये थे, तिनी दाद में मुहर्म के सालाना जुलूज को एक विसाल को सभी मिला के रूम में दे दिया गया, इसमेले को होसे, इमाम हुसेन की नाम पर नाम दिया गया, उसने सभी धर्मों और नसलों को मजदूर हिस्सा लेते थे, इस पेकार रास्ता फरियान वाद नामक बिद्रोही धर्म जिसमें जमेका के रेगी गायक वो माले ने ख्याती के सिकर्प पहुंचा दिया, बिद्रोही धर्म में भी भारती आगरवासी और करीविया इस दुई सम्भू के भी इन संबंदों की जलग देखी जा सकती है, त अधरी उधारने, सांस्कितिक समागम के ए रूप, सवरूप, एक नई बेस्विक दुनिया के उधर की पिकरिया कांग थे, यह ऐसी पिकरिया थी जिसमें अलग लेक्सतारों की चीज़ें आपस में खुल मिल जाती थी, उनकी मूल पहचान और विश्ष्पताएं गुम हो जाती थी, और बिलकुल नया रूप सामने आता था, आप समझे कि आप लोग कहीं जाते हैं, आप सोचे आप भारत से हैं, कोई चीन से हैं, कोई किसी और देश से हैं, कोई एरान से हैं, कोई आप समझे कि साउधिय अरब से, कोई अफगानिस्तान से, कोई अमेरिका से, कर बात भी होगी और आपकी संस्किती का भी एक दूसरे में मेंल होगा समय रहे हैं? चित 15 को देख रहे होग आप लोग देख रहा हैं? इस सिनाग्त के लिए गिरमिटिया मज़डूरों problematic मालकियों के लिए इन मजच दूरों के नाम नहीं बलकि उनकी संख्या कäter ही होता था आज समझ सकते हैं कि इतनी बुरी स्थिती रहती होगी कि उनके नाम की वज़ा उनकी उन्हें एक संख्या दे जाती हो जान्दातर अनुबंदी सेमेक अनुबंध समात्थ हो जाने के बाद भी बापस नहीं लोटे जो आप बापस लोटे उनमें से भी वाधिकांस के बल कुछ समय तक यहां बिता कर फिर अपने नई ठेकाने पर वापस चले गए इसी कारण इन देशों में भारती मूल कि लोगो आपने आप में से कुछ लोगों ने बेष्ट इन्डीज के किर्किट खलाड़ी सिवन रेन चंदपॉल और राम नरेश सरवन का नाम भी सुना हुआ क्या आपको कभी ऐसा लगता है कि उनका नाम हम भारतियों जैसे क्यों है इसकी बज़ाए यही है कि विभारत से गए अनुबंदित मजदुरों की ही बंसत है या कह सकते हैं आप लोग क हमारे यहां से जो लोग है उनके यही बच्चे हैं पीडिया हैं कि नाम हैं इनकी हमारे यहां पड़े हुए आप लोगों भी कह देते हैं कि भारतिया मूलके ब्यक्ति को क्याला नौबल पुरसकार में ला हुआ है यानि कि भारत तक भारत का ही था यह आप देख रहे हैंगों इस चित 16 एक अनुबंदित सेमिक ग्रिमिटियां मजदूर के अनुबंद की फॉर्म है 20-20 सदी के सुरुवाती सालों में से ही हमारे देश के राष्टवाती नेता इस पिथा का बिरोध करने लगे थे उनकी राय में यह बहुत अपमाजनक कुरूर विवस्ता थी इसी दबाव के कारण 1921 में इसे खतम कर दिया गया लेकिन इसके बाद भी कई दसक तक भारती अनुबंदित मजदूरों के बनसद केरी वियाई दूई समों में बेचे अलप संक्यकों का जीवन जीते रहे वहां के लोग उन्हीं कुली मानते थे और उनके साथ कुलियों जैसा वर्ताव भी करते थे नायपॉल की कुछ प्यारंबिक उपन्यासों में बिच्छोर परायपन के इस एहसास को खूब देखा जा सकता है वहां जो लोग रहते थे भारती है लोग उन्होंने कही तरह के उपन्यास भी लिखे हैं कई तरह की आप कह सकते हैं कि रचनाये भी लिखे हैं किताबें भी लिखे हैं उनमें इस तरह का दरद आज भी देखने को मिलता है यह आपकी एक गिर्मिटिया मजदूर की आप भी दी है यानि कि उसकी कहात नहीं है रदाम नारायंट तिवारी भारस से गए गिर्मिटिया मजदूर थे जिन्नों ने 20 वी सदी के सुरवात में डेमे रारा में 10 साल काम किया और उनके संस्कार्ण का एक अंसर तमाम कोशीशनों के बाप चुद मैं उनकामों को ठीक से नहीं करपाया जो मुझे सौपे गए थे कुछी दिनों के बीतर मेर साथ सब जगे से चल गए और मैं हफ्ते वाल तक काम नहीं कर पाये जिसके लिए मुझे सजावी दे गए और 14 दिन जेल में भी काटने पड़े नए आपरवासियों को काम बहुत भारी पड़ता था और वे दिन भार में अपना काम पूरा नहीं कर पाती थी अगर काम को अपने अनुबंद की अवधी भारी मुझे में बितानी पड़ती थी यह आपका वाड़ित जेवं उद्ध्यों विभाग आपरवासन साखा 1916 से लिया गया एक सरोते एक बात और आपको बताओं जो हम लोग आजा आजा दी मना रहे हैं जो करना है कर रहे हैं बोलने की स चीज के अम लोग कदर नहीं करते हैं तो वैसा ही हाल है मार्ok इसके लिए आप अप लोग कभी इतियास में जाकर देख सकते हैं कितना अक्तियास में गयरा है कितनी बुरी हालत रही है तब जाके हम लोग इस तिधी में पहुंची हुए हैं अगर वो भी अम लोगों की तर वाजार के लिए खाद पदात वाफसले हुगाने के बास्ते पूझी की आवस्तकता थी, बड़े वागानों के लिए तो बाजार और बेंकों से पैसा लिया जा सकता था, लेकिन छोटे-मोटी किसानों का क्या होता, यही से देशी साहुकारों और महाजन दर्स में आते हैं, चिट्ट्यारों के बारे में सुना है, उस समय उस बहुत सारे बैंकरों और ब्यापारियों में से एक थे, जो मद्देवं दच्चनपूर्व एसिया में नेरयातों नमुखी खेती के लिए करज देते थे, इसके लिए या तो अपनी जेव से पैसा लगाते थे, या फिर ए अभी भी देखते होंगे, आप लोग ग्रामीड चेत्रों में अगर जाते हैं, तो आभी भी इस तरह की ब्यवस्ता देखते हैं साहुकारों की, अभी भी सोसन बरावर चल दाया है, समझ रहे हैं, अफिका में यूरोपिय उपनिवेसकारों के पीछे, पीछे भारतिये ब् तो एउरोपिय उपनिवेसों से भी आँगे तक जा निकले, 1868 के दसक से उन्होंने दुनिया भर के बंदरगाहों पर अपने बड़े-बड़े एमपोरियल खोलती हैं, इन दुकानों में सैलानियों को आकरसे दिस्थानिया और बिदेसी चीज़ें भी मिलती थे, या एक पंदा फूल बद फूलता कारुवार था क्योंकि सुरक्षित और आराम दे जल्पोतों के आज जाने से सैलानियों के संख्यावी दिनों दिनों बढ़ने लगी थी, अब बात करते हैं भारतिय ब्यापार, ओपने विजवाद और बैस्भिक विवस्ता के बारे में, भारत म आप कह सकते हैं एक तरह से कि यूरोप के देशों में भारीज की आया, यानि की मांग हुगा करती थी, तो इसे हम लोग बेजते थी, उत्दोगी के अरन के बाद बैटन में भी कपास का उत्वादन बढ़ने लगा था, इसी कारण वहां के उत्दोग पतियों ने सरकार पर दबाव डाला कि वह कपास के आयत पर रोक लगाए और इस्थानी और दुगों की रक्षा करें, हल सरूप, पैटन में आयतिक कपरों पर सीमा सुल्क थोपती है, वहां महीन कपास, भारतिय कपास का आयत कम होने लगा, मैंने जो सरूप में बताया था था ने, कि आपको अन बाद से कपास होता था, यह वहां निरयात होता था, जो हमारे यहां के कपड़े वहां बेजे जाते थे, यह बड़े सस्ते हुआ गरते थे, और क्या हुए आपने बात के दनों में देखा कि इरोब में भी कपास का उत्पादन होने लगा, तो कपास का उत्पादन होने यह आप चेट देख रहे होंगे देख रहा है इस्ट इंडिया कंपणी हाउस लंदन का है इस्ट इंडिया कंपणी की दुनिया बर में चलने वाले कार्यों का क्यंद यही था 19-वी सदाप्दी की सुर्वास से ही बैटिस कपड़ा उत्पादक दूसरे देशों में भी अपने कपड़े के लिए नए नए बाजार ढूलने लगी थे सीमा सुल्की की विरस्था के कारण बैटिस बाजारों से बेदखल हो जाने के बाद भारतिय कपड़ों को दूसरे इंतराश्टी बाजारों में भी भारी पितीस फर्दा का सामना करना पड़ा यदि भालती है निर्यात के आकणों का अध्यान करें तो पता चलता है कि सूती कपड़े के निर्यात में लगादा गिरावट की रुजान दिखाई देता है सन 1800 के आसपार निर्यात में सूती कपड़े का पितीसत था जो 1815 में गटकर 1530 रह जाता है और 1870 तक आते आते ही अनफात के वल 330 रह जाता है एक समय आप भी अतिहास में पढ़ते हैं आप लोग कि हमारे यह का जो कपड़ा होता था इसका कई देसों में इसकी मांग हुआ करती थी लेकिन उसके बाद क्या दिखा जाने लगा कि उन देसों में भी इस तरह के कपड़े बनाए जाने रहे तो हमारे हमारे देस से भी बेहतर क्वाइल्टी के कपड़े बनाए जाने रहे तो जो हमारे देस के कपड़े थे उन्हें रोग दिया गया तो फिर भारत में किन चीजों का निर्याद किया गया आकड़ों के मद्यम से फिर एक नाटकी कहानी सामने आई निर्मित बस्तों का निर्याद खटना घटता जा रहा था उतनी ही तेजी से कच्चे मालों का निर्याद बढ़ता जा रहा था अब आप कह सकते हैं कि जैसे माल लीजे कि अभी हम लोग जो भी बनी बनाई चीज़ें बेज रहे थे उसे एक तरह से उनका निर्यात कर जाता है और कच्छे माल जो हमारे यहां था उसका निर्यात बढ़ जाता है अब हम उसे कच्छे माल बेजते हैं यहां से 1812 से 1871 की बीच कच्चे कपास का निर्यात 5,30 से बढ़कर 35,30 कितना 35,30 तक पहुँच गया कपड़ों की इरगाई के लिए इस्तेमाल होने वाले नील का भी कई दसक तक बड़े प्रमाने पर निर्यात होता रहा जैसा कि आपने पिछली कच्छा में भड़ा हुआ कि 1820 के दसक से चीन को बड़ी मात्रा में अफीम का निर्यात भी किया जाने लगा कुछ समय तक तो भारती है निर्यात में अफीम का इससा ही सबसे जांदर रहा है बैटिन की सरकार भारत में अफीम की खेची करवाती थी उससे चीन को निर्यात कर दे थी अफीम के निर्याज से जो पैसा मिलता था उसके बदले चीन से ही आर्चाय दूसरे पदायतों का भी आयात करती थी अब आप समझ सकते हैं कि जो यूरोपय कंपणिया थी या यूरोपय सक्तिया थी उन्हें पैसा वहाँ से लाने की जरूरत नहीं पढ़ती थी वो यहीं ब्यापार करते थी, यहीं कमाते थी और यहीं से जो पेरोपिट था उसे भी वेशते थे और जो भी वाराकी की जरूरत थे उसे भी पूरी करते थे इसमें एक ओर देखा गया कि आपने देखा होगा कि 1870 में आपके देश में चंपाराण सत्य गया होता है गांदी की चबी यहीं से ओहर क्या आती है तो यह भी उसी समय की घठना है यह मतलब एक तरह से किसानों पर मतलब जवरजस्ती के लागती आ गया था कि आपको निल की खेती करनी है या कोई और भी फसल का जो भी अंग्रेलियों के यह साब से अच्छी थी उन्हें मतलब आपको करनी है तो आपने देखा उसके बाद कई तरह किसके बिद्रों भी हुए है यह आप देख रहे होगे चित साथ चित अठारे सूरत और उसके साथ बहने वाली नदी का दूर से दिखने वालत दिर से 17. सदी के दौरान और 18. सदी के दौर सुरू आती सालों में सूरत पश्चिमी भारत से होने वाली समुद्री व्यापारी का मुक के अंद हुआ करता था 19. सदी में भारती वाजारों में वैटिस उत्दोगिक उत्पादों की बाड़ ही आ गई भारत से बैटेन और सेस विस्त को बेज़े जाने वाले खाद्यान वर कच्चे मालों के निर्यात में इज्यापा हुआ बहुत जानदा होते थी बहारत के साथ बेटेन हमेशा व्यापार अधीसेस की अवस्था में ही रहता था इसका मतलब है कि आप सी ब्यापार में हमेशा बेटेन को ही कोही फायदा रहता था जैसा आज हम लोग चीन के साथ देख रहे हैं कि आज आप चीन को सबसे जान्दा पाइदा देखती हैं हमारा यानि की नकारातमा खर आप अगर बेट चीन से 100 रोपे का कोई सामन खरीद रहे हैं तो हम केबल 8-10 रोपे का ही निरियाद कर रहे हैं चीन को बैंच रहें, तो आप समझ सकते हैं कि 90 रोपे का घाटा देखा जाता है, तो एक समय यही आपका इउरोप के साथ भी देखा जाता था, बैटेन इस मुनाफिकी सहारे दूसरे देशों के साथ होने वाले ब्याबारी घाटी की भरभाई कर लिता था, बहु पप्चिय की भरभाई में मदद देते हुए, भारत ने उन्नीसमी सदी की विस अर्थवस्था का रूप तहय करने में एक एहम भूमिक्या भी अदा की है, बैटेन के ब्याबार्च जो अधीसे सांसिल होता था, उससे तथाकति हॉम चार्जिज, देशी खर्चे का निपना रहा होता था, इसके तैज बितानी अफसरों और ब्याबारियों दोर अपने घर भेजी गई, निजी रकम भारतिये बाहरी करजे पर ब्याज और भारत में काम कर चुकी बितानी अफसरों की पेंसल सामिल थी, बहुत बुरी स्थिती रहती थी, आप सोचिए जो भी अंग्रेज रहत थे, उनका भी खर्च हमारे यहां की जो अरत्विवस्था थी उसी से उठाए जाता था, समझ रहे हैं तो, 17 सदी के अंत में भारत को सेस विस्प में से जोडने वाले ब्याबारिक मार्क थे, यह हमारा ब्यारा भारत है, यह आपको एउरोप भी देख रहा होगा, उपर आ और पाकिस्तान में अभी ही तो करेंट में है, यह आपका हिंद महासागर हो गया, ठीक है मसकट, पारस की खाड़ी, लासागर, यह एउरोप के राश्ते थे, मोजांबेक, ठीक है, यह आपका मलक का जलसंदी यहां होगा करती थी, यह आपका ऊपर चाइना ऐसे होते हुए ब्यापार की बात की जानी है, ठीक है, आप चलते हैं लोग महायुद्धों के वीच अर्दवस्ता देखते हैं, पहला महायुद्ध मुक्रोग से एरोप में ही लड़ा गया, लेकिन उसके असर सारी दुनिया में मैसूत की गया है, इस अध्याय में हम जिन चीजों पर ब्याजिंतिक आस्तरता बनी रही, और अंत में मानौत एक और विनास्कारी महायुद्ध की नीचे करा हैने लगी, और आप समझ सकते हैं कि जो पहला विस्तेव दुगवा था, उसमें भी आपने देखा है कि हमारे याँ देशित से ही काफियत तक भरभाई की गई उसकी, स दूसरे पाली में आप देखते थे केंद्रिय सक्तिया, यानि कि जर्मनी और हंगरी और ओटुमन तुर्की हुआ करते थे, एक केंद में आप कह सकते हैं कि एक तरफ आपके पाले मित्राफ्ट हुआ करते थे, जिसमें आप बेटेंड देखते थे, फ्रांस रूस को देखत लेकिन जो सामने वाला पाला था, उसमें आप केंद्रिय सक्ति कहते थे, इसमें आप जर्मनी, ऑस्टेलिया, हंगरी और टूमन हुआ करते थे अगस्त 1914 में जब युद्ध शुरू हुआ, तो समय बहुत सारी सरकारों को यही लगता था कि यह युद्ध ज्यादा से ज्यादा किसमस तक खतम हो जाएगा पर यह युद्ध तो चाल साल से भी ज्यादा समय तक आपको देखने को मिलेगा मानों सब्धा के इत्यास में ऐसा वही शाड युद्ध पहले कभी नहीं हुआ था इस युद्ध में दुनिया के सबसे अगवा उद्धोगी कराश्ट एक दूसरे से जूज रहे थे और सत्रों को नेस्तान बूद्ध करने के लिए वह इसे नाम दिया पहला विश्युद्ध ठीक है यह पहला आदुनिक उद्ध आदुनिक उद्धोगी के उद्ध था इस यहुद्ध में मसीन गनों, टैंकों, हवाई जहालों, रसानिक अतियारों का भयानक पिर्मने पर इस्तेमाल भी किया गया यह सबी चीज़ें आदुनिक विशाल उद्धोगों की तेन थी यहुद्ध के लिए दुनिया वर से आसंक सिपाईयों की भर्ती भी की जाने नहीं थी और उन्होंने विसाल जन्द पोतों बरेल गाडियों में भरकर यहुद्ध के मोर्चों पर ले जाय जाने था इस यहुद्ध में मौत और बिनास की जैसी बिवीश का रची उसकी उद्धोगी के उख से पहले और उद्धोगी सत्थी के बिना कलपना नहीं की जा सकती थी यहुद्ध में 90 लाग से जाना लोग मारे गए और 2 करोट लोग घाल हुए ए आप समझें कि सरकारी आक्ड है हमें क्या होता है आप भी जानते हैं और आपने सुना होगा गांधी जी भी इसी समय भारत लोटते हैं और गांधी जील हमें हमें busy लेकिन बात में देखा कि अंग्रेज के इस तरह बलट गए उन्हेंने कोई चूट नहीं नहीं हमें, ठीक है? अनकामों को समालने के लिए घर की ओरतों को बाहर आना पड़ा हूँ. जिन्ने अब तक केबल मर्दों का ही काम माना जाता था. मर्द आप कह सकते हैं कि एक तरह से आप भी जानते हैं कि जब घर से मर्द चले जाते होंगे पूरस। तो महलाओं को वो काम करना पड़ता था जो पहले महलाएं करते थी इस पिक्चर्ज को आप देख रहे होंगे साथ पित्थम विस योदी के दौरान एक हत्यार पेक्टरी में काम करती मज़ुदूर है योदी के जरुतों को पुरा करने के लिए हत्यारों के उत्पादन में तेजी से जहापा हुआ यानि कि इस समय उत्पादन कुछ जादा ही देखने को मिला यहोदि के कारण दुनिया की कुछ सबसे सकती साली आर्थिक ताफ्तों के वीच आर्थिक संबंदे पूट गई अब बेदेश एक दूसरे से वदला लेने पर होतारू थे इस योदि के लिए बेटेन को अमेरिकी, बेंकों और अमेरिकी जनता से भारी करण देश बना दिया यानि की आप कह सकते हैं कि दूसरे को करण देने वाला क्या कहलाता है करण दाता और जो लेता है वो करण दार कहलाना ज़ता है कहने का असार है कि योद के बाद दूसरे देसों में अमेरिका बाद उसके नागरेकों की संपत्तियों की कीमत अमेरिका में दूसरे देसों की सरकारों या पर उन नागरेकों की स्वामित तत्वा नेंतर वाली संपताओं से कहीं जानदा हो चुकी थी अब बात करते हैं योद्धोतर सुधार योद्ध के बाद आर्थिक इस्तिती को पड़रीव पर लाने का रास्ता काफी मुश्किल साबित हुआ योद्ध से पहले बेटेन दुनिया की सबसे वड़ी अर्दोरस्ता था योद्ध के बाद सबसे लंबा संकट उसे ही जेलना पड़ा जिस समय बेटेन योद्ध से जूझ रहा था उसी समय भारत व जापान में उद्धो विक्सित होने लगी थी योद के बाद भालती वाजार में पहले वाली वर्चस साली इस्तिती प्राप्त करना बेटेन के लिए बहुत मुश्कल भी हो गया था अब उसे जापान से भी मुकाबला करना था सो अलग योद के खर्चों की वर्भाई करने के लिए बेटेन ने अमेरिका से जम कर करज लिए इसका पैड़ा मिया हुगा कि योद खतम होने तक बेटेन भारी विदेशी करजों में दब चुका था योद के कारण आर्थिक उच्छाल उच्छाय का माहोल पैदा हो गया था क्योंकि मांग उत्पादन और रोजगारों में भारी जापा भी हुआ था पर जब योद्ध के कारण पैदा हुआ, उच्छाल सांथ होने लगा, तो उत्पादन गिनने लगा और बेरोजगारी भी बढ़ने लगे, दूसरी वह सरकार ने भारी भरकम योद्ध संबन दी, बैय में भी कटोती, सुरू कर दी, ताकि सांतिकाली इन करों की सहारे ही उनकी भरपाई की जा सकी, तकि इन सारे प्रयावसों से रोजगार भारी तारा में खतम भी हो गया, 1921 में हर पांच में से एक बेटिस मजदूर के पास काम नहीं था, रोजगार के बारे में वेचेनी और अनिश्चेता योद्धुतर बातवार्ण का अंग बनें, योद्धी के बात की बात की जा रही है, वा याद रखिए भारत में भी उसके इस्तिती बहु नहीं रही जो योद्ध से पहले थी, आप समझेए गांदी जी भी साथ दे रहे थे उन्होंने भी साथ छोड़ दिया, आप जानते हैं उसके बात कई तरह के अंदोलन भी चलाए भारत में, बहुत सारी किरसी आधारित अर्दोस्तावी संकट में थी, उधारन के लिए गेहूं उतपात्कों की हालत पर ही विचार कीगे, योद्ध से पहले पूरवी यूरोप विस बाजार में गेहूं की आपूरती करने बाला एक बड़ा केंदर था, योद्ध के द्वारान यह आ गती के हालात पैदा हुए, अनाज की कीमितों गर गई, गिरामीड आये कम हो गई, और किसाने, किसान गहरे संकट में फस गए, इस अभी आपकी समझ की है कि योद्ध के बात की इस्तिती बन नहीं है, अब बात करते हैं बड़े परमाने पर उपादन और पुपभू, अमे आपकी समय के लिए तो अमेरिकी अरदौिस्ता को भी जट करना, लेकिन 20-20 के दसके शुरुआती सालों से ही अमेरिकी अरदौिस्ता तेजी सी तरक्की के रास्ती बढ़ने लगी हैं 1920 के दसक की अमेरिकी अर्दोयस्ता एक बड़ी खासियत थी कि बेहत उत्पादन का चलन बेहत उत्पादन की और बढ़ने का सिलसला तो 19.20 सदी के आखिर में ही सुरू हो चका था लेकिन 1920 के दसक में तो या अमेरिकी उत्पादन की विश्रिस्ता ही बन गया था कार निर्माता हेनरी फोड बेहत उत्पादन के विख्यात पेड़ेता थी उन्होंने सिकागो के एक बूचट खाने की असेमली लाइन की तरच पर डिट्वायट की अपने कार खाने में भी आधुनिक असेमली लाइन इस्थापित की थी सिकागो के बूचट खानों में मरे हुए जानवरों को एक कनवेयर बेल पर रख दिया जाता था और उसके दूसरे सिरे पर खड़े मास विकेता अपने हिस्थे का मास उठा कर निकल जाते थे या देखकर पोड को लगा कि गाड़ियों के उतपादन के लिए भी असेमली लाइन का तरीका समय और पैसे दोनों के लिया से किपायती साबित हो सकता है असेमली लाइन पर मझदूरों को एक ही काम जैसे कार के किसी खास पुर्जे को यह लगाते रहना मसीनी ढंसे बार-बार करते रहना होता था काम की रफ्तार इस बास्ते तय होती थी कि कनवेयर बैल्ट किस रफ्तार से चलती है यह काम की गती बढ़ा कर पितिक मजदूर की उत्पादकता बढ़ाने का बाला तरीका था कनवेयर बेल्ट के साथ खड़े होने के बात कोई भी मजदूर अपने काम में डिखिल करने या कुछ फल के लिए भी आवकास लेने का जोकिम नहीं उठा सकता था और तो और इस बेवस्ता में मजदूर अपने साथियों के साथ बाचती भी नहीं कर सकते थे इसका नतीज़ा यह हुआ कि हैनरी फोर्ट के कार खानी के एसेमली लाइन से हाल तीन मेंटर में एक कार तेयार होकर निकलने नहीं इस ते पहली की पदितियों के मुकाबले या बरहतार कई गुना जांदा भी थी टी मॉडल नावक कार बेहत उत्पादन पदिती से बनी पहली कार थी यह आप देख रहे हैं न यह फैक्टरे के बाहर कतार में कड़ी टी मॉडल गाड़िया है अमेरिका एक दिन में सक्मा सक्ती नहीं बन गया है आप समझेए कि आजकल कहते हैं कि बहुत पहले से भी कहते हैं हम लोग कि कहते हैं कि जब अमेरिका को छींक आती है तो दुनिया को सरदी हो जाती है इतना फिरवाव देखा जाता है अमेरिका का सुरुवात में फोर्ड फैक्टरी के मजदूरों को असेमली लाइन पर पैदा होने वाली ठकान जेलेने में काफी मुस्किल महसूस हुई क्योंकि बे उसकी रफ्तार को किसी भी तरह नेंतित नहीं कर सकते थे बहुत सारे मजदूरों ने काम छोड़ दिया साथ ही उन्होंने अपने कारकानों में ट्रेड यूनियन गती विधियों पर भी पावंदी लगा दिया तनख्वा बढ़ाने से हेंडरी पोर्ड के मुनाफिय में जो कमी आई थी उसकी भरभाई करने के लिए अपने असेंबली लाइन की रफ्तार बार बार बढ़ने लगे उन्हीं की मजदूरों पर काम का बूच लगाता बढ़ता रहता था अपने इस फैसले से कोई सिर्फोर बहुत संतुष्ट थे को समय बाद उन्होंने कहा कि लागत कम करने के लिए अपनी जिन्दगी में उन्होंने इसके अच्छा हैसला कभी नहीं किया अब आप सोचिए कि पहले एक कार को बनाने में कई दिन का टाइम लग जाता होगा अब आप समझ दे हैं कि तीन मिनेट में एक कार बनकर निकल रही है तो इससे फायदा हो इससे कम बच्छत का कोई समय के बच्छत का आप और लागत भी आप सोचिए कि जितना कोई भी परियोजना को भी आप लो ले लीजे कि आप उसमें काम करने में जितना टाइम लगाएंगे, उतना ही खर्च आता रहता है, ठीक है? फोर्ट द्वारा बनाई गई उत्पादन पदितियों को चल्दी पूरे अमेरिका में अपनाया जाने लगा, 20 के दसक में ही इरोब में उनकी नकल की जाने लगी, बहुत बहुत उत्पादन पदिती से इंजिनिरिंग, आधारित, चीजों को लागत और कीमत में खमी ला दी, बेतर बेतन के चलते अब बहुत सारे मजदूर भी काम, कार जरसी टिकायो बोगता बस्तु में खरीद सकते थे, 1919 में अमेरिका में 20 लाग कारों का उत्पादन होता था, जो 1929 में बढ़कर 50 लाग कार पिती वर्स से भी उपर जा पहुँचा, आप समझेगे कि उस समय हमारी भारत में इस तरह के आदमी सोच भी नहीं रखता होगा, समझ रहे हैं? उस समय आप अमेरिका को सुच सकते हैं, और आज हम लोग किस तरह से हमें बहुत कुछ बदलाव करना होगी, तब जाकर हम इन देशों में बिख से देशों में जाकर खड़ी हो सकते हैं, समझ रहे हैं आप लोग? इसके साथ ही बहुत सारी लोग फ्रेज, बॉसिंग मसीन, रेडियो, ग्रामोपोन, पिलेयर्स आदी भी खरीदी जाती थी, यानि लोग एक सारी चीज़ें करजे पर खरीदे थे और उनकी किमत सब्ता है कि अमासी किस्तों में चुकाई जाती थी, मकागोनों की निर्मार उने जी मकानों की संक्या में विद्धी से भी फ्रेज, बॉसिंग, बॉसिंग मसीन, आदी उकड़ों की भी मांग से जापा हुगा, उलेकनी है कि घरों का निर्मार या करीदारी भी करजे पर ही की जाती थी, आप समझ सकते हैं कि आज हम लोग वसि निर्मार चेत में, आये उचल से अमेर्गी संपन्नता का आधार पैदा हो चुका था, मकानों के निर्मार और घरेली जरूरतों की चीजों में निवेश से रोजगार की मांग बढ़ती थी, तो दूसरी और उब्भोग भी बढ़ता था, बढ़ती उब्भोग के लिए और मांग बढ़ेगी, तो आप सामानसी बात है कि उत्फादन भी बढ़ाएंगे, तो ये वेवस्था देखने को मिलेगी, समझ रहे हैं, जब हम लोग बेरोजगार हमारे पास पैसा ही नहीं होगा, तो हम खरीदेंगे क्या, आप सोची है अगर आपके पास पैसा है, तो आप हर दरह की वस्तु खरीदने की कॉसिस करेंगे, समझ रहे हैं, 1923 में अमेरिका सेज विस्थ को पूंजी का निर्याद दोबारा करने लगा, वह है दुनिया में सबसे वड़ा कर्दा था देश बनिया, अमेरिका द्वारा आयाद और पूंजी निर्याद ने इवरोपी अर् अंगलेज 6 साल में विस्थ व्यापार वा आयविद्धी दर में काफी सुधार भी आए, लेकिन यह स्थी लंबे समय तक कायम नहीं रही, 1929 तक आते आते दुनिया एक ऐसे आर्थिक संकट में पस गई, जिसका दुनिया ने पहले कभी अनभाव नहीं किया था, आप भी ज कॉंग्रिस प्रेंट एंड फोटोग्राफ से डिवीजन से लिया गया है, यह अच्छित लेने वाली डुरोथी लेंग ने इस भूखी मा के साथ अपनी मुलाकात के छड़ों को याद करते हुए बहुत साल बात कहा था, कि मैं इस भूखी लाचार औरत को देखा और मारू किसी चुमक से किची, मैं उसकी और बढ़ने चली गई, बढ़ती चली गए, मैंने ना तो उसका नाम पूछा ना ही उसके अतीद के बारे में सवाल किया, उस से मुझे अपनी उम्ह बताए, उसने काये कि विलोग, यानि मा उसके साथ बच्चे हैं, आस-पास के खेतों में जाड़ों से जमी पड़ी सब्जियों परिंदों की सहरी जिन्दा हैं जिनें उनके बच्चे माल लाते हैं वो वहाँ बैठी थी अपने बच्चों को चिप्टाए साथ उसे लगता था कि मेरी तस्वीर उसकी कोई मदद कर सकती है इसलिए उसने मेरी मदद कर दी पॉपूलर फोटोग्राफी फरवरी 1960 में ये पॉपूलर रही है समझ रहे हैं चलते हैं महामंदी की बात कर लेते हैं आर्थिक महामंदी की सुरुवात 1929 से 1929 से हुई और यह संकट 30 के दसक किमद्द तक बना रहा इस दोना दुनिया के जंदर तरहिस्सों के उत्पादन, रोजकार, आय और व्यापार में भयानक ग्रावट देखी गई इस मंदी का समय और असर सब देशों में एक जैसा नहीं था लेकिन आम तोर पर ऐसा माना जा सकता है किरसी चित्रों और समधायों पर इसका सबसे बुरा असर पड़ा है ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि उत्दोगिक उत्पादों की तुल्ला में खेती हर उत्पादों की कीमतों में जाना भारी और जाना समय तक कमी बनी रही इस महामंदी के कई कारण थी यह हम पहले ही देख चुके हैं कि यह उत्दोगतर 208 वस्ता किदनी कमजोर थी यानि कि यह उत्दिक्रिफ बात की इस्तिती बता है पहला कारण था कि किरसी चित्रों में अती उत्पादन की समस्या बनी हुई थी किरसी उत्पादों की गिर्ती कीमतों के कारण इस्तिती और खराप हो गई थी कीमतें गिरी और किसानों की आये घट रने लगी तो आमदानी बढ़ाने के लिए किसान उत्पादन बढ़ाने के परियास करने लगी ताकि कम कीमत पर ही सही लेकिन जान्दा माल पैदा करके बे अपना इस्थर बढ़ाये रखें आप ही जानते हैं कि आप सोचे कि आप किसी खेट के एक के मालिक है उसमें खेट में आप सोचे कि 10 किलो गहूं होता था पहले आपको 10 रोपे किलो बिखने लगा तो आपको आपनी आय तो बरावर रखनी है या आय तो बढ़ा नहीं है आपका खरश तो तो आप क्या करेंगे कुछ इस तरह की विवस्ता करेंगे कि उत्पादन बढ़ाने की बात करेंगे कि कहीं ऐसा हो कि अब 10 किलो होता था तो 15 किलो होना लगी या फिर 20 किलो होने लगी तो इसी तरह का किसानों ने भी प्रयास किया फालस्वरूप बाजार में किर्सी उत्पादों की आमद और भी बढ़ गए, जाहरे की कीमते और नीचे चली गए, खरीदारों के अभाव में किर्सी उपज पड़ी पड़ी सड़ने लगे, एक बताया भी कि आप लोगों से एल्थी रियाटी पड़ोगे तो बहुत कुछ स सुना होगा, मांग और आपोर्ती, अब आपोर्ती जहां मतलब जाना हो जाए, और मांग कम हो जाए, तो आप जानते हैं कि सवभाव इससी बात है कि रेट गरेंगे, तो यहां यही देखा लिया है, कि किर्सी उत्पादों की मतलब बढ़ गई, किसी उत्पाद बढ़ आप पहुंचिए वहां पहुंच जाए 1000 किलो और खरिदने वाले भी कम हो जाए तो क्या होगा कि कीमत घड़ जाएगी और बुरी इस्तिती हो जाएगी खृसानों की दूसरा कारण था कि 1920 के दसक की मद में बहुत सारे देशों ने अमेरिका से कर्जे लेकर अपनी निवेश समंधी जरूरतों को पूरा किया था जब हालात अच्छे थी तो अमेरिका ने कर्जा जुटाना बहुत आसान था लेकिन संकट का संकित मिलते ही अमेरिकी उद्वियों के हो सोड़ गए 1928 के पहले 6 माय तक बेदेशों में अमेरिका का कर्जा ये करब डॉलर था सालवर की वीतर ये कर्जा घटकर केबल चौथाई रह गया था जो देश अमेरिकी कर्जे और सबसे ज्यादा निर्वर्द थे उसके सामने गहरा संकट खड़ा हुआ बले ही सब देशों में एक जैसा प्रभाव ना पढ़ा हो लेकिन अमेरिकी फुझी के लोट चाने से पूरी दुनिया पर असर जरूर पड़ा है एरोब में कई बड़े बैंक धरासाईव हो गए कई देशों की मुद्रा की कीमत बुरी तरह कर गई और इस जट के सिर्बेटिस पाउंड भी नहीं बच पाए लेटिन अमेरिका और अनिस्तानों पर किसी और कच्चे मालों की कीमतें तेजी से लोड़कने लगी यानि की कम होने लगी अमेरिकी सरकार इस महमंदिर से अपनी अर्दव्यस्ता को बचानी के लिए आयातित पदार्दों पर दो गुना सीमा सुल्क पसूल करने लगी इस फैसले ने तो विस व्याफार की कमरी तो उड़कर रखती या आप पिक्चर देख रहे हैं न बेरोजगारी का लाब के लिए कतार में कड़े लोग अमेरिका में डुरोथी लेंग द्वारा लिया गया चित 1938 की बात है लाइबरेरी ओप कॉंग्रेस प्रेंट्स एंड फोटोग्राफ्स डिविजन जब एक बेरोजगारी जनगर्णा से पता चला की देश में एक करोर से जान्दा लोगों के पास कोई काम नहीं है तो अमेरिका के बहुत सारे राज्यों में इस्थानिय पिसासन की ओर से बेरोजगारों को चोटे-चोटे बत्ते दिये जाने लगे एलबी कतारे महमंदी के सालों में गरीबी और बेरोजगारी का पितिक थी अभी भी आप लोग इस तरहे का हमारे देश में सुनते रहते हैं कि सरकारें बादा करती रहती हैं कि मैं आया तो गरीबी बत्ता दूँगा बेरोजगारी बत्ता दूँगा इस तरहे की बातें फेकते रहते हैं उद्दोगिक देशों में मंदी के सबसे गुरा असर अमेरिका को जिलना पड़ा थी, कीमितों में कमी और मंदी की असंका को देखते हुए, अमेरिकी बैंकों ने घहरेलू कर्ज देना बंद कर दिया, जो कर्जे दिये जा चुके थे उनकी बसूली तेज कर दिये, किसान अमेरिका के बहुत सारी परिवार कर्ज चुकाने में नाकामयाब हो गए, जिस से चलते हैं उनके मकान, कार और सारी जरुतें चीज़ें कुरुक कर लिए हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि जब भी आप कर्ज नहीं दे पाते हैं, तो इस तरह का काम आपके साथ भी किया जात हैं, बीच के दसक में जो वोकतावादी संपन्नता दिखाई दे रही थी, वह दूल के गुबार की तरह रातों रात काफूर हो गई, यानि कि समाप्त हो गई, बेरोज़ारी बड़ी तो लोग काम की तलास में दूर दूर तक जाने लगे, आखिरकार अमेरिकी बैंकिंग बेवस्ता भी धरासाई हो गई, निवेश से अपिक्चित लाब ना पा सके, करजी वसूल ना कर पाने और जमा करताओं की जमा, फूझी ना लोटा पाने की पारण हजारों बैंक दिबालिया हो गई, बंद कर दिये गए गए, इस परिकेटना से जोड़े आकणों, आकणो में डाल नेंगी आपको, 1933 तक 4,000 से जान्दा बैंक बंद हो चुकी थी, कितने 4,000 से, 1939 से 1932 के बीच तकरीवन 1,10,000 कमपनिया चौबट हो चुकी थी, इस महामंदी का इतना बुरा प्रवाव देख़त है, 1935 तक जान्दा तर उद्धोगिक देशों में आतिक संकर से उभनने की संगेत दिखाई देने लगे, लेकिन उस समाजों, अंतराष्टी संबंदों, राजनी थी, तथा लोगों की दिलों दिमाग पर उसकी जुच्छाप पड़ी थी, वह जल्दी मिटने वाली नहीं थी, कोई भी समझ के आओ, कोई भी इस तरह की आपदा आए, तो आप देखते भी हैं कि कुछ समय के लिए इसका प्रवाव और आंगे देखने को मिलता है समाजों पर, अगर भारत की स्तिती की बात करें, भारत और महमंदी को देखें, यदि हम इस बात पर देहाने कि महमंदी स भारत पर क्या असर पड़ा, तो इस बात को अच्छी तरह समझ सकते हैं, कि वी सिवी सदी की सुरुआत तक वैसे भी इर्दवस्ता कितनी एकिगेत हो चुकी थी, दुनिया के एक हिस्ते में पैदा होने वाली संकट की कप कपाहड बाकी हिस्सों तक पहुच जाती थी, और उससे दुनिया बर की लोगों की जिन्दगी आज़वस्ताएं और समाज प्रभावित को उठते थे, जैसा कि आप पीछे देख चुके हैं कि ओपनेवेश से भारत किर्शी बस्तुओं का निर्यातक और तियार मालों का आयतक बच चुका था, महावंदी ने भारतिये व्य कीमते नीचे आगें और 1928 से 1934 के बीच भारत में गेम की कीमत 50.30 गिर गई होगी तो आप हमारे के साथ देश के किसानों की इस्तितिया आप समझ सकते हैं कितने बुरी तरह से प्रभावित हुए होगी सहरी नेवासियों के मुकाबले किसानों और कास्टगारों को जान्दा नुकसान देखने को मिला है उन पर जान्दा नुकसान इसका हुआ है यह अगे भी किर्ष्टि उत्पादों की कीमत तेजी से नीचे गिरी ही हैं लेकिन सरकार ने लगान वसूल में छूट देने से सा सबसे बुरी मार उन कास्तकारों पर बड़ी जो विस्वाजार के लिए उपच पैदा कर देती और आप एक तरह से कह सकते ही कि जो किसानों से उगाही की जा रही थी ऐसी बुरी स्थिती में भी बोरे समय में भी तो इनका अंदुलनों में कुछ जाना ही प्रभाव देखा ग पटसन उगाती थी जिसे कारखानों में टाट की बोरियां बनाई जाती थी जब टाट का नर्याद बंद हो गया तो कच्छे पटसन की कीमते कीमतों में 60-30 से भी ज्यादा गिरावट आगे लिए जिन कास्तगारों ने दिन फिरने की उमीद में या कर बेहतर आमदनी के लि लिखा है कि चलो भाईयो भाईयो नगत की उमीद में और जाना पटसन तुम उगाओ लागत और करजे में पिसकर ना उमीदों पाओ सारी पूझी लगा फसा कर फसल खड़ी कर जाओ घर पर बैठे बनिये देंगी 5 रुपे मन भाओ एक बात और आपको बताओं कि मान करने लगते हैं चालू हो जाती है कुछ समय बाद ऐसी परिस्तिरी बनती है कि वोटल बंद पढ़ जाती है तो हम लोगों ने जो साहुकारों से या किसी से रिड लिया है वो तो माप नहीं होगा वो तो हमें चुकाना ही पड़ेगा ना तो आप समझे किस तरह से हम फिर भ जाएं जैसे किसानों की क्या समझ्या है अगर आपको समझ में नहीं आ रही तो आप किसानों की जगए रखी अपने आपको फर image की मतलब अपने आप में सोचिए कि क्या हमारे समने समझ्या है तो मुझे लगता है कि आप बेटर समझ पाएंगे पूरे देश में कास्तगार पहले से ही जाना कड में डूप पे खर्चे पूरे करने की चक्कर में उनकी बचत खतम हो चुकी थी जमीन सूत कोरों के पास गदेपी पड़ी थी घर में जो भी गरिने जेवर थे बिख चुकी थे मंदी के इने सालों में भारत कीमती धातूं के खासतोर से सोने का निर्याद करने लगा पिसित दर्ध थास्ती किंज का मानना था कि भारती सोने की निर्याद ने भी बेस्विक अर्थवर विस्था को फुर्णर जीवित करने में कापी मदद भी मिली है इस निर्याद में वेटेन की आर्थिक दर्सा सुधारने में तो निश्चे थी मदद दी है लेकिन भारतिय किसानों को कोई लाब नहीं हुआ है 1931 में मंदी अपने चरम पर थी और गिरामीड भारत आसनतोस बाउतल पुतल के दौर से गुजर रहा था उसे उसी समय महत्मा गांदी ने सभी गया, सभी नय अयोग्या, इस से विल नापरमानी आंदोलन सुरूक रहा सभी नय अयोग्या यह मंदी सहरी भारत के लिए इतनी दुखदाई नहीं रही कीमते गिरतने गिरते जाने के बापजुट सहरों में रहने वाले ऐसे लोगों की हाला ठीक नहीं ठीक रही जिनकी आय निश्चित थी जिससे सहर में रहने वाले जमीदा जिन्हें अपनी जमीद पर बांधा बंधाया भाड़ा मिलता था या फिर मदवर्गी ये बेतर भोगी करमचारी राष्टवादी केमे के दवाव में उद्धों की कराक्चा के लिए सीमा सुलक बढ़ा दिये गए थे जिससे उद्धों के चित में भी निवेस में तेजी आई है आप कोरोना महावारी को ही ले दी आप लोग इससे कौन लोग प्रभावीत हुए किसान मजदूर ये लोग प्रभावीत हुए है ना जिनके पास खासी इंकम है जो सरकारी नोकरी में उन्हें मुझे नहीं लगता है कि फर्ग कोई बढ़ा होगा उनके तो सेलरी बराबर आ दूसरा विस्ते उद्ध शुरू हो गया 1949 की बात कर रहा हुए या ये उद्ध भी दो बड़ी खेमों में की बीच हुआ एक उट में धुरी सत्या मुक्रूप सी नासी जर्मनी और जापान और इटली थी और दूसरा खेमा था मित राष्ट इसमें आप देखेंगे बेटे में 1945 में परमाडू बंबी गिराए गये थे तो इसे उद्ध में मौत और तबाही की कोई हद बाकी नहीं वची थी माना जाता है कि इस जंगे के कारण पित्यक्ष आप पित्यक्ष रूप से करीब 6 करोड़ लोग मारे गए कितने 6 करोड़ लोग ये है 1949 की बेजबिक जनसं संख्या मारे गिरी आप तक योद्धों की मोर्चे पर मरने वालों की संख्या जाना होती थी इस योद्ध में ऐसे लोग जाना मरे जो किसी मोर्चे पर लड़ रही नहीं रहे थे एउरोप और एसिया के विसाल भूबाग तबाह हुए कई सहर हवाई बंबारी या लगाता गोलावारी की कारे मिट्टी में मिल गए इस योद्ध में बेहसाब आर्थिक और सामाजिक तबाही को जनम दिया ऐसे हालात में पुनरेवार का कम कठेर और लंबा साबित होने लगा और एक बाद आपको और बताओं कि जब परमाडु बंग गिराए जा तो वो किसी को नह नहीं वो बिल्गुद दबाही ही खड़ी कर देता है या तेकर एंगेच्चेति सायद रोस पर आमला करती जर्मन टुकरियां जोलाई उनीच्टारीस रोस पर हेटलर का आमला योद में नेडायक मात की घटना है योद्ध तर काल में पुनरमयाड का काम दो बड़े प्रभ आमने आया नाथ्वी जर्मनी को हराने के लिए सोवियत संग की जनता ने भारी कुर्वानिया दी जिस समय पूझीवादी दुनिया महावंदी से जूज रही थे उसी दौरान सोवियत संग के लोगों ने अपने देश को एक पिछड़ी खिती हा देश की जगए एक विश् में लाग खड़ात किया सोवियत संग में सोवियत रूस में योद्ध से तबाह स्तालिन ग्राथ आप लोगों बता दू कि रूस पहले महासक्ती हुआ करता था लेकिन इससे आप देखते हैं कि 1991 में जाकर आपने देखा इससी देउद खतम होता है और रूस कई भावों में बढ़ जाता है पहले जिसे हम लोग सोवियत संग कहते हैं आज वो रूस है शमर्द में योद्ध तर बंदोवस्त और बेटिन पूर्स संस्थां दो महायुद्धों के बीच मिले आतिक अनवहों से अरत सास्त्रियों और राजनितिकों ने दो अहम सबक निकाले पहला बेह यदि रोजगार आज तर होंगे तो आए इस तर नहीं हो सकती है इस तर आय के लिए फूर्ण रोजगार भी जरूरी है यानि कि इस था ही रोजगार लेकिन बाजार फूर्ण रोजगार की गारंटी नहीं दे सकता है कीमत और रोजगार में आने वाले उताव चड़ाव को को नेंतित करने के लिए सरकार का दखल जरूरी था आर्थिक इस्तिरता के वल सरकारी निस्तचेप के जरी ही सुनिश्चित की जाज सकती थी दूसरा सबक बाहरी दुनिया के साथ आर्थिक संबंदों के बारे में था पूर्ण रोजगार का लक्च के वल तभी हासिल किया जा सकता है जब सरकार के पास बस्तूओं पूंजी और सरम की आवाजाही को नियंतित करने की तावितों संचे में योदुत्तर अंतराष्टी आर्तिक विवस्ता का मुखुत देशया था कि उद्धों की विस्त में आर्तिक इस्तरता एवं पूर्ण रोलियार बनाये रखा जाए इस फैंबर को जुलाई 1944 में अमेरिका इस्तित निव हैं सर कि बेटेंड बूर्ण से नाम अगिस्तान पर सयुक्तराष्ट मौद्रिक एवं बित्तिय संबिलन में सहमती बनी थी यह आप देख रहे हैं 26 वच्चित थे बेटेंड बूर्ण अमेरिका इस्तित माउंट बॉस्सिंटन होटल यही वह इस्तान है जहां बेटेंड बूर्ण का इदियाजिक संबिलन आयजित किया गया था सदस्य देशों के वीच ब्यापार में लाव और घाटे से निपटने के लिए बेटेंड बूर्ण संबिलन में ही अंतराष्ट के मुद्राकुस आई-एमएप की इस थापना की गया और यह उद्धतर बूर्ण निर्माड के लिए फैसे का इंतजाम करने की वास्ति अंतरा अंतराष्टी आर्थिक विवस्ता को अक्सर वेटेंड बूर्ण से ब्युस्ता भी कहा जाता है इस तरह कि जो भी संगठने अंतराष्टी यह उनके बारे में हम लोग बड़े बिस्तार से बात की हुई है तो आप जाकर देखिए अंतराष्टी संगठने की नाम से पिले करनों का बहुत महत्पूर है यह कई परिक्षाओं में आपके बंते रहते हैं इसे क्वेश्चन तो आप जाकर देख लीजिए और याद रखिए मैं इतना कह सकता हूं आप अगर एड़ेस्ट करने लायक हैं तो आपके लिए इतना मटेरीर और उपलब्द करवा चुका मैंने कितने विस्तार से पढ़ा दिया हैं बहुत विस्तार से MPPLC को दियान में रखते हुए और फिर ही कोई आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जा रहा है समझ रहे हैं आप लो पीडिया आपके लिए आपका टेलीग्राम में अब आपको अगर पैसा है तो मैं तो कहता हूं किसी दूसरे की मदद कर दीजिए इतने पैसे अगर आपके पास हैं और आपके अगर इन क्लासों से सम्मधित कोई ही आपकी डाउट है तो आप बेज़े जाके बात करिए ना मुझसे एसमिस करिए बात होगी अपनी जो भी समस्या होगी उन्हें मैं एक सौल करने की स्तिती में हूँ हैं अगर मेरे पास इतनी सो इधा है तो मैं कर सकता हूँ टीव बिस्त बैंक और आईमेप ने 1947 में उप्चारे करोप से काम करना शुरूं किया इन सहस्तानों की नेड़य विक्रिया पर बश्मी उद्धोगिक देसों का नियंतर रहता है अमेरिका बिस्त बैंक और आईमेप की किसी भी फैसले को बीटो कर सकता है और एक बीटो का मतलब बताओ आउ आपको निसीधाजिकार होता है इस अधिकार के सारे एक ही सदस किया आस्नाय में थी किसी भी फैस्ताओ को खालीच करने का अधर भी बन जाती है आपने देखा है विस परिशद में आपने सेट राश्ट संग्राक लोग सुनते रहते हैं उसमें आपने देखा ह होगा कि पांस सदसूत हैं विस परिश्यद में जो सहब प्राषट की एक एक तरए से आप साका कह सकते है उसमें आप देखते हैं कि बीटो फावर ला रहे हैं तो उस पस अभी ही सैमती जरूरी होती है। अंतराख़्ी मुद्रीक वीवस्था राख किये मुद्रा और मुद्रेक विवस्थाओं को एक दूसरे से जोड़ने वाली विवस्था है। वेटन वोर्स से वेवस्था निश्चित बिनिवाय दरों पर आधारित होती थी इस वेवस्था में राट की मुद्रा जैसे भारती मुद्रा रुपया डॉलर की साथ एक निश्चित बिनिवाय दर से बंधा हुआ था एक डॉलर के बदले में कितने रुपे देने होंगे या इस्ते रहता था डॉलर का मूल भी सौने से बदा हुगा था एक डॉलर की कीमत 35 ओंस सौने के बार अब नेज़धारे की गई थी अब बात करते हैं प्यारमविक युद्धतर वर्स यानि की प्यारमविक पर बेटेंड वर्स सब्योस्थाने पश्चमी उद्धोगिक राष्टों और जापान के लिए ब्यापार खथा आयमे विद्धी के एक आपित्तिम युग का सुथपात किया उननीसो पचास से उननीसो सपतर की विच बेट व्यापार की विकास दर सालाना आठ पितिसत से भी जाना रही आप समझे कि युद्ध आपका कब पैंतारीस में खथम हो जाता है उननीसो पैंतारीस में उसके बाद की स्थिद्धी की बात करा हैं इस दोरान बेस विकाय में लगबख पैंच पितिसत की दर से बिद्धी हो रही थी विकास दर भी कामोबस स्थिरी था उसमें जदा उताव चड़ाव नहीं आए इस दोरान जदा तर समय अधिकास उद्धोगिक देसों में बेरोजगारी उस्तन पांच पितिसत से भी कम ही की रही इन दस्कों में तकनीक और उद्धम का विस्सुव्याफी पिर्शार हुआ बेकासिल देश विक्सित और उद्धोगिक देशों के बराबर पहुंचने की जीतोर कॉसिस कर रहे थे इसलिए उन्होंने आधुनिक तकनीक से चलने वाले सयंतों और उक्काड़ों के आ प्रपोरेशन या फिर वहुराष्टी एक कंपनी कहा जाता है सुरुवाती वहुराष्टी कंपनीयों की स्थापना 1920 के दसक में की गई थी 50-60 के दसक में जब अमेरिकी वेवसायद दुनिया वर में फैलते जा रहे थे और पश्चमी यूरोप एवन जापान वीवी से सक में ही की एक बिस्था था और इसके पीछे आंसे करूप से इस बात का भी हाथ था कि जादातर सरकारे बाहर से आने वाली चीजों पर भारी आया सुल्क वसूला करती थी जिसके कारण बड़ी कंपनीयों को अपने सेंथ उनी देसों में लगाने पड़ती थे जहां वेव अपने उत्पात बेंचना चाहती थी उन्हें घहरे लिए उत्पात कों के रूम में काम करना पड़ता था एक तरह से आप कह सकते हैं कि आज आप लोग चीनी चाइना के फौन आ रहे हैं सस्ते हैं हम लोग इन पर भारी भरकम टेक्स लगा दें तो एक क्या कंपनीया अपने देश में न बना के हमारे ही देश में आएँगी और हमारे देश में अपना उत्पातन करेंगी अनौपनिवेसी करन और सुधंता दूसरा विस्यूद खतम होने के बाद भी दुनिया का एक बहुत बड़ा भाग ड़ियु जितने भी ये देस आजाद हुए थी 1947 के बाद, इन सभी के बाद उजी की कमी थी और संसादुनों की कमी थी। उनी की अद्विस्थाएं और समाज लंबी समय तक चले उपनिवेसे सासन के कारण अस्त बैस्त हो चुके थी। बहुत बुरी तरह से इन्हों ने लूट लिया था ये तरह से आप कह सकते हैं। IEMF और विस्थाएं का गठन तो उद्विक देसों की जोड़तों को पूरा करने के लिए गीन किया गया था। ये संस्थान बुद्पूर उपनिवेसों में करीबी कि समस्या और विकास की कमी से निपटने में दक्च नहीं थे। लेकिन जिस पिकार ये ये जापा ने अपनी अर्द्विस्थाओं का अपुनर गठन किया था तो उसके कारण ये देश IEMF और विस्थ बैंक पर बहुत निर्भर भी नहीं थे। इसी कारण 50 के देशक के आपरी सालों में आकर बेठन वोट्स संस्थान विकासी देशों पर भी पहले से जानदा ध्यान दैने लगे। आयात सुल्क की बात करें टैरिव की तो किसी दोस्ते देश से आने वाली चीजों पर बसूल किया जाने वाला सुल्क होता है। यह कर या फिर सुल्क उस जगे लिया जाता है, जहां से यह वैप चीज देश में आती है, यानि सीमा पर या फिर बंदरगा पर या हवाहिटे पर, ठीक है? आयात सुल्क जो हमारे देश में बस्तुण है आ रही हैं, उनकी उपर सुल्क लगाने की बात आयात सुल्क कहलाती ह दुनिया के अल्व विक्सित भाग उपनेविसों के रूम में पश्मी संबराज्यों के दिन रहे थे बिड़मनायती की नव स्वाधीन राष्टों के रूम में भी अपनी जन्ता को गरीवी और पिछड़ेवन की गस से बाहर निकालने के लिए उने ऐसे अंतराश्टिय संस्थानों की मदद लेनी पड़ी जिन पर भूत पूर उपनेविसिक सक्तियों का ही वर्चस था और अनोपनेविसी करण के बहुत साल बिच जाने के बाल भी बहुत सारे नव स्वाधीन राष्टों की अधवस्ताओं पर भूत पूर उपनेविसिक सक् जो देश बेटेन और फ्रांस के उपनेविस रह चुके थे या फिर जहां कभी उनका राजनेतिक प्रभुत तिक रह चुका थे वहां के बात्तपूर संस्थानों जैसे खनिस संपदा जमीन पर अभी वेटेस और फ्रांस इसी कंपनियों का ही नियंधन था बेश नियंधन के दसक में पश्चिमी अर्द्रवस्थाओं की तेज प्रग्रती से कोई लाब नहीं हुआ इस समस्याबों देखते हुए उन्होंने एक नई अंतराष्टी आर्थे पिडाली के लिए आवाज उठाई और समूर सतत्तर जिसे आप लोग जी सतत्तर के नाम से भी जानते हैं इसका इसे संगटित किया गया एन आई इओ से उनका आसा एक ऐसी विवस्था से साथ जिसे जिसमें उन्हें अपने संस्थानों पर सही मायनों में नेंदर्ण मिल सके जिससे उन्हें विकास के लिए अधिक साहिता मिल सके कच्चे माल के सही दाम मिलें और अपने तेयार मा रहे थे किस तरह से को हमारे साथ अर्टाव कर रहे थे तो इसी बताव को कदम करने के लिए एक तरह से आप कह सकते हैं कि इस तरह की कदम ले गए ठीक है कि आगे आगे आपका बेट ब्रेटें वोर्स का समापन और बैस भी करेंट की सुरुआत सालों की स्थिरों तेज विद्धी के बापजूर ये उद्धोत्तर दुनिया में सब कुछ सही नहीं चल रहा था साथ के देशक से ही विदेशों ने अपनी गतिविदियों की भारी लागत ने अमेरिका की विद्धी और पितीस परदी चमता को कमजोर कर दिया था अमेरिकी डॉलर अब दुनिया की प्रधान मुद्रा की रूम में पहले जितना सम्माने तो निर्विवाद नहीं रहे गया था सौनी की तुल्ला में डॉलर की कीमत गरने लगी थी अत्ता इस थिर विद्धार की विवस्ता बिफल होई और प्रवाह मई या पिर आज थिर विद्धार की विवस्ता सुरूँ की गई सब्तर की दसकते की मद्दे से अंतराष्टिय संस्तानों में भाहरी बदलाओ आठ शुके थी अब तक विकासिल देश कर्जे और विकास समंधी सहता के लिए अंतराष्ट्य संस्तानों की सरन ले सकते थी लेकिन अब उन्हें पष्चमी के व्यावारिक प्यावसाइक बेंकों और निजी रिड़दाता संस्थानों से करड़ ना लेने के लिए बाद किया जाने लगा और विकासी लिष्ट में समय समय को करड़ संकट पैदा होने लगा जिसके कारण आय में गिरावाट आती थी और गरीवी वड़ने लगती थी अफिका और लेट के दसक के प्यारेंबीक बरसों तक वहां काफी विरोजारी भी रही है सतर की दसक की आखरी सालों में वहुराष्टी है कंपनिया भी एसिया के ऐसे देशों में उत्पादन के अदरिश करने लगी जहां बेतन कम हो आप लोगों को बताया है ना कि कंपनियों का जाहना सता स्रम अच्छी सुव्धा हो पान इस तरह की विवस्था हो एक तरह से आप समझीं की संतुलन मतलब उसके बेवस्था हो परिस्तित्यां कंपनी के हिसाब सिव आपना bleibt लेक है कि चीन को अधिकत्र कंपनियां चुलती है कियो चुलती थी व्हां देखंद सॉथी ह में कि बिखराओं तथा पूर्वी एवरोप में सोवियस सेली की ववस्ता समाथ हो जाने की पश्चात बहुत सारे देश दुबारा विस वर्द ववस्ता का अंग बन गए थे चीन जैसे देशों में बेतन दुलात्मक रूफ से कम थे फलस्वरूफ विस वाजारों पर अपना प्रिवत कायम करने के लिए पीतिस पादा करही विदेशी बवराष्ट के कंपनियों ने वहां जाकर निविस करना सुरूं किया बताया न चीन में कि आपने इस बात पर ध्यान दिया है कि हमारे जानदतर टेलीविजन मोबाइल फॉन और खिलों ने चीन में बने होते हैं और वहां के जैसे ही लगते हैं यह चीनी अर्दवरस्था की अलप लागत अर्दवरस्था और खास तोर से वहां की कम बेतनों का नतिजा है यह बेवस्ता हमारे देस में भी हो सकती थी, लेकिन हमारे यहां के निताओं की आप समझते हैं ना पॉलिसी है ना ही कोई इस तरह का आप समझ सकते हैं कि विवस्ता है कि बहुराख्टी एक कंपनी हमारे देश में निवेश करें उससे क्या होगा रोजगार भी मिलेगा और हमारे देश के विकास भी बढ़ेगा विक्सित हो सकता है विक्सित देशों की सूची में जाकड़े हो आप एक समझ समझ सकते हैं कि चाइना हमसे दो साल बाद आजाद होता है हम लोग 1947 में और चाइना 1949 में जाकर आजाद होता है फिर भी आज हम लोग देख रहेंगे हम लोग कई मामलों में चीन से पिछड़े हुए इसमें कोई मतलब सरम की बात नहीं है हकीकत है आज आप देखें कि चाइना अमेरिका को ठकर दे रहा है महसक्ति बनने की कतार में खड़ा हो चुका है और हम लोग कहा है उद्वों को कम बेतन बाले देशों में ले जाने के से बैस्विक ब्यापार और पूंजी प्रवाहों पर भी असर पड़ा है पिछले दो दसक में भारत चीन और विराजीर आधी देशों की अर्द्ववस्ताओं में आये भारी बदलाओं के कारण दुनिया का आर्ठिक भूगोल पूरी तरह से बद़ चुका है यहां कुछ आपके नए सब्दे हैं इन्हें भी देख लेता हूं बिनिवेदर इस विवस्ता के जरी अंतराश्टी ब्यापार की सुविदा के लिए बेविन देशों के राष्टी मुद्राओं को एक दूसरे से जोड़ा जाता है मौटे तोरद पर बिनिवेदर दो पेकार की हुँती है इस्थिर बिनिवेदर की अगर बात करें तो जब विनिवे दर्व इस्थिर होती है तो उन में आने वाले उताव चड़ाओं को नेतित करने के लिए सरकारों को हस्तेचेप करना पड़ता है तो ऐसी विनिवे दर्व को इस्थिर विनिवे दर्व कहा जाता है और लचिली या परिवातन सील विनिवेदर की बात करूं तो इस तरह की विनिवेदर को विदेशी मुद्रा वाजार में विवने मुद्राओं की मांग या पर आपूर्ती की आधार पर वो सिधानता सरकारों के हस्तिचिप की बना गर्ठी बढ़ती रहती है तो एक कहानी थी आपकी आप समझे की घुमंडली के पिस्त का बनना यह आपका तीसरा अध्याय था इससे समझे तो आपके क्विश्चन से दीए गया है इन्हें भी देख सकते हैं और पीडियेप से आप लोग एक से दो बात पढ़ लीजे ठीक है जितना अधिक से अधिक आ मिलता है और अधिक से अधिक आप बार आप लोग पढ़ सकते हैं उसे पढ़ते रहे हैं तो चलिए अंगलिक चेप्टर में हम लोग मिलते हैं उद्दोगी करण का युद देखेंगे बहुत ही अच्छा चेप्टर रहेगा